हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Tripling Physics पर। मेरा नाम shailendra है और मैं फिजिक्स का एजुकेटर हूँ। चलो हम स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। अभी तक हमने current electricity का भाग कर लिया था। current electricity के जितने भी वीडियोस हैं आप चाहे तो उनको दोबारा से देख सकते हैं और सभी कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर करते चले, क्योंकि फिजिक्स में कंसेप्ट ही सब कुछ होते हैं। अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है तो आप प्रैक्टिस को भी अंजाम दे पाएंगे, प्रैक्टिस को भी कर पाएंगे। तो आप कोशिश कीजिए कि आपके सारे कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो कि किस वक्त कैसे यूज करना है हर चीज को। चलो आज का हम प्रैक्टिस सेशन स्टार्ट करते हैं और आज का जो प्रैक्टिस सेशन है उसमें हम कुछ क्वेश्चंस लेकर आए हैं। ये प्रैक्टिस सेशन कुछ पार्ट्स में होगा और कल से हम लोग मैग्नेटिज्म का भी पार्ट बच्चों स्टार्ट कर देंगे। तो बच्चे बेटा आप लोग मैग्नेटिज्म के भी पार्ट्स के लिए तैयार रहें, कल से हम वो भी पार्ट स्टार्ट कर देंगे। चलो हम स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज का जो हमारा टॉपिक है उसके क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन अगर आपकी स्क्रीन पर आ रहा है तो आप देखिएगा, पहला क्वेश्चन है, if a 0.1% increase in length due to stretching the percentage increase in its resistance will be. Question है कि अगर मैं किसी की लेंथ को यानी लंबाई को कितना बढ़ा दूं, 0.1%, लंबाई को 0.1% बढ़ा दूं तो रेसिस्टेंस में कितना चेंज आएगा, यानी प्रतिरोध कितना चेंज होगा, ये पूछा गया है। देखो एक बात हमें पता है कि रेसिस्टेंस जो होता है, जो आर होता है, रेसिस्टेंस होता है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल होता है। लेकिन ऐसा तब होता है जब एरिया की वैल्यू क्या हो, कांस्टेंट हो। एरिया मतलब एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन की बात हो रही है, काट के क्षेत्रफल की बात हो रही है। यानी ये फॉर्मूला आप तब लगा पाएंगे जब आप किसी चीज को कट कर रहे हो, क्योंकि कट करते वक्त लंबाई तो बदलती है लेकिन एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन नहीं बदलता। लेकिन जब आप किसी चीज को खींचते हैं, जब आप किसी चीज को स्ट्रेच करते हैं, खींचते हैं या कंप्रेस करते हैं, दबाते हैं, ऐसे किसी रिलेशन के लिए हमें पता है कि एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, जब आप किसी चीज को खींचोगे तो वो वस्तु, वो तार जो है वो पतला होता जाएगा और लंबा होता जाएगा, मतलब लंबाई के साथ साथ एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन में भी बदलाव होगा। और ऐसे किसी केस में आर जो होता है वो एल स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। आपको बताया भी था कैसे होता है, जैसे मैंने आपसे कहा था कि आर बराबर रो एल बाई ए होता है। आप सारे के लिए वीडियो जरूर देखें, एल का मल्टीप्लाई एल का डिवाइड, तो आर बराबर बचेगा rho L square by A L. A L को क्या लिखते हैं, वॉल्यूम, और वॉल्यूम क्या होता है, वायर का कांस्टेंट। तो इसकी वजह से क्या हो जाता है, R is directly proportional to L square हो जाता है। तो जब भी हम किसी वायर को खींचते हैं या कंप्रेस करते हैं तो आपको हमेशा और हमेशा इसी रिलेशन का इस्तेमाल करना है, इसी रिलेशन का इस्तेमाल करना है। नोट डाउन कर लीजिए।
ठीक है, चलो तो हमने कहा इसी रिलेशन का आप इस्तेमाल कीजिएगा। अगली बात करें कि R is directly proportional to L square था, तो हमें क्वेश्चन में बोला गया है कि एल में चेंज किया, यानी मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं delta R R into hundred equals to two into delta L by L into hundred. इसको अगर मैं लिखूं तो डेल्टा एल में कितना चेंज है, तो आप देखेंगे इसमें 0.1% का चेंज दे रखा है, मतलब आंसर कितना आएगा 0.2%, यानी A option is the right answer. तो पहले क्वेश्चन का ए आंसर सही रहेगा, तो इसका A option is the right answer. देख लीजिए क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, अब देख लीजिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन को आप पढ़ लीजिएगा ध्यान से, क्वेश्चन में क्या बोला गया है और क्वेश्चन का ढंग से मायने निकालिएगा, उसके बाद क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का प्रयास करना। ऐसे ढेरों क्वेश्चन आपकी इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक्स में दे रखे हैं। देखिए मैं किसी बुक को प्रेफर नहीं कर, बुक की नहीं बोलता, ना ही किसी बुक को प्रमोट करता हूँ। मैं आपसे कहता हूँ आप एनसीईआरटी पढ़ें और आपकी इलेवेंथ और ट्वेल्थ की जो रेफरेंस बुक्स थी वही सबसे अच्छी किताबें हैं। उसके सारे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस को पढ़ लीजिए, लॉन्ग आंसर को छोड़कर आप सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो। क्वेश्चंस बहुत अच्छे होते हैं उसमें, ठीक है ना। चलो इस क्वेश्चन की बात करें तो this is equal potential are applied on iron and copper. हमने कहा ठीक है, दो तार ले लिए हैं, एक आयरन का है एक कॉपर का है, जिनकी लेंथ सेम है, ठीक है। In order to have a same current flow, नहीं, in order to have the same current flow in the two wires, current भी सेम है, लेंथ भी सेम है। क्वेश्चन बोल रहा है ratio of R with radii must be, तो पूछा है रेडियस का रेशियो क्या रहा होगा। चलो लेंथ भी सेम दे रखी है, करंट भी सेम दे रखा है, मटेरियल भी सेम दे रखा है। मुझसे पूछा है कि रेडियस के रेशियो यानी त्रिज्या के रेशियो क्या रहे होंगे, और साथ ही साथ मुझे एक चीज दे रखी है स्पेसिफिक रेसिस्टेंस यानी रेसिस्टिविटी की बात की गई है, यानी प्रतिरोधकता दे रखी है। अब बात ये निकल कर आती है कि ये तो दिया गया है और मुझसे पूछा गया है रेडियस। ऐसा कोई फॉर्मूला मैं बना सकता हूं या मेरे पास है जिसके अंदर रो का रिलेशन और आर का रिलेशन हो। अगर आप देखें तो रो का रिलेशन मेरे पास रो बराबर आर ए बाय एल होता है, है ना, या फिर आर बराबर रो एल बाय ए, इससे तो आपको पता ही है। तो अगर मैं कहूं कि रो का रिलेशन मैं एरिया के साथ बनाऊं तो मैं रो बराबर लिख सकता हूं R into pi R square. Radius कितना होता है, एरिया कितना होता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। ये इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, रो जो होगा वो आर स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा।
देखिए रिलेशन मेरे पास आ गया। अब मैं क्या करूंगा, मुझे रेडियस निकालना है तो रेडियस के रिलेशन बना दूंगा R one upon R two equals to rho one upon rho two, और क्योंकि ये आर स्क्वायर है तो ये क्या हो जाएगा, अंडर रूट हो जाएगा। इन दोनों की वैल्यू को पुट कर देता हूं। मुझसे पूछा गया है R iron upon iron copper, तो आयरन का ऊपर आएगा, तो आयरन का है आपका वन इंटू टेन की power minus seven upon one point seven into ten raise to the power minus eight, यही दो वैल्यू है। और अगर मैं इन दोनों को सॉल्व कर लूं तो इसका जो आंसर लगभग निकल कर आएगा वो 2.4 के लगभग निकल कर आएगा, यानी इसका जो आंसर होगा वो B option is the right answer. तो इसका आंसर बी ऑप्शन सही होगा। वास्तविकता में यहाँ पर रो और आर के बीच में यानी रेडियस के बीच में रिलेशन चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए क्वेश्चन है the resistivity of wire depends on. बेटा देखो रेसिस्टिविटी यानी प्रतिरोधकता, और मैंने आपको याद हो मैंने रो के बारे में आपको बताया था कि rho does not depend on, यानी रेसिस्टिविटी प्रतिरोधकता किस पर डिपेंड नहीं करती, depend on dimension of a wire, यानी डायमेंशन का मतलब होता है लेंथ वगैरह पर डिपेंड नहीं करती, डिपेंड हुए। तो रेसिस्टिविटी डिपेंड किस पे करती है, तो ये भी मैंने आपको बताया था, ये डिपेंड करती है ऑन टेम्परेचर। इसके साथ ही साथ मैंने बोला था कि ये डिपेंड करती है ऑन मटेरियल, ये लेंथ वगैरह पे डिपेंड नहीं करती है। फिर से कह रहा हूं, आर रो का रिलेशन भले ही R by R A by L होता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि एरिया और लेंथ के साथ इसकी कोई डिपेंडेंसी होती है। ये कांस्टेंट और इसकी डिपेंडेंसी टेम्परेचर पर और मटेरियल पर होती है। तो इस कंसेप्ट को मत भूलिएगा। इस क्वेश्चन में क्योंकि लेंथ भी दे रखा है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी दे रखा है, शेप भी दे रखा है, और शेप और साइज पे तो डिपेंड करता नहीं है। इसका मतलब ये किस पे डिपेंड करता है, मटेरियल पे डिपेंड करता है, यानी resistivity of wire depends on material. तो इसका आंसर होगा D option is the right answer. तो इसका आंसर डी ऑप्शन रहेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट चीज, ठीक है, three equal resistances each of value R are joined as shown in figure. ठीक है, चलो क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्या है। बोला है कि तीन हमें रेसिस्टेंसेस दिए गए हैं और मुझसे बोला है कि एम और एन के बीच में इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस कितना होगा। चलो कुछ फिगर बना लेते हैं।
क्वेश्चन की बात करें तो फिगर क्वेश्चन में एक ऐसे लगा रखा है, एक ऐसे लगा रखा है, और मुझसे बोला है कि सबकी वैल्यू आर आर है, आर आर और आर। पूछा है ए और बी की नहीं, पूछा है एम और एन के बीच में कितना होगा। अच्छा, एम और एन के बीच में इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस पूछा है, यही क्वेश्चन है। अगर आप ध्यान से देखें तो मैंने आपको कहा मुझे नहीं पता चल रहा है कि भैया सीरीज है या पैरेलल है, पर मुझे इतना पता है कि अगर मुझे सीरीज और पैरेलल नहीं पता होता है तो मैं पोटेंशियल वाला मेथड यूज करता हूं कि कोई भी वायर कभी भी किसी चीज का पोटेंशियल यानी विभव परिवर्तन नहीं कर सकता। समझ में आ रहा है? एक वायर के अंदर अगर मैं यहां पर जितना पोटेंशियल दूंगा बहुत दूर जाकर भी उतना ही पोटेंशियल मिलेगा अगर उसका रेसिस्टेंस वायर का जीरो मानकर चले। अगर एक बात समझना, मैं अगर कहता हूं कि यहां पर एम पोटेंशियल होगा तो इस बात को कहने में क्या बुराई है कि यहां पर भी एम पोटेंशियल रहा होगा। कोई गलत है क्या इसमें? कुछ गलत तो नहीं है, ये तो सत्य बात है कि अगर यहां पर एम पोटेंशियल है दैट मीन्स इस वायर के थ्रू यहां भी एम पोटेंशियल होगा, विभव होगा। अगर यहां पर एन पोटेंशियल है तो यहां पर भी कितना होगा, एन पोटेंशियल होगा, सीधी सी बात है। तो मेरे पास तीन बिंदु आ गए हैं एम एन, हमने कहा ठीक है तीन रेसिस्टेंस आ गए एम और एन के बीच में, हमने कहा ठीक है एम और एन, जरा देखें कि एम और एन के बीच में क्या है, ये एम और एन के बीच में, ये एम और एन के बीच में, ये एम और एन के बीच में, इन तीनों को हम कनेक्ट कर देते हैं। कोई सा भी क्वेश्चन को आप क्रैक कर सकते हैं अगर आपको पोटेंशियल वाला मेथड पता है तो। तीनों की वैल्यू आर है, और अगर आपको पता हो कि पैरेलल में अगर मैं बात कर रहा हूं और सेम रेसिस्टेंसेस हैं तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू निकल कर आती है आर बाय एन के बराबर, यानी सिंपल सी बात है इसका रिलेशन निकलेगा आर बाय थ्री के बराबर। तो इसका आंसर होगा आर बाय थ्री, यानी D option is the right answer. तो इसका आंसर होगा डी। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है डी। अगले क्वेश्चन की तरफ चले, चलो। For a metallic wire the ratio ऐसा ऐसा है, पूछा है, ठीक है चलो। Next question, for a metallic wire, एक मेटलिक वायर है, ठीक है ना, और मुझसे बोला है कि V by I का रेशियो किस पर डिपेंड करता है। अब पहली बात कि V और I का रिलेशन होता क्या है। अगर मैं V और I का रिलेशन देखूं तो V और I इक्वल्स टू होता है R, तो यानी मेरे पास सीधे सीधे R की बात की गई है। अब R किस पे डिपेंड करता है, मुझे पता है ये डिपेंड करता है लेंथ पर, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पर, मटेरियल पर और टेम्परेचर पर। यही बात थी मेरे पास, यही बात थी। और मुझे यह भी पता है कि मेटल्स के लिए, धातुओं के लिए, मेटल्स के लिए टेम्परेचर बढ़ने के साथ रेसिस्टेंस बढ़ता है। सेमीकंडक्टर अर्धचालकों के लिए टेम्परेचर बढ़ने के साथ रेसिस्टेंस कम होता है। और कुछ मटेरियल ऐसे होते हैं, एलॉयज कुछ ऐसे होते हैं जैसे कॉन्स्टेंटन हो गया, मैग्नन हो गया, नाइक्रोम हो गया, इन सभी के लिए तापमान की कोई डिपेंडेंसी नहीं होती, यानी इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर। तो इन सभी के लिए तापमान की कोई डिपेंडेंसी नहीं होती, मतलब इन सब पे तापमान पे निर्भर नहीं करता। यहां पर क्वेश्चन में सीधे सीधे मेटलिक वायर दे दिया गया है, मतलब इन सभी मेटलिक वायर के लिए टेम्परेचर बढ़ने के साथ रेसिस्टेंस की वैल्यू बढ़ेगी, यानी आंसर नंबर होगा बी ऑप्शन, यानी इसका B option is the right answer. ठीक है भाई, ठीक है बाबू, कर लोगे? चलो, बहुत आसान सी बात है, बहुत डिफिकल्ट नहीं है। अगला क्वेश्चन, आप अगला क्वेश्चन देखिए एक बार, ठीक है। क्वेश्चन है 5 ampere of current is pass through a metallic conductor, the charge flowing in 1 minute equals to. Okay, मुझे निकालना है कि चार्ज कितना होगा, ठीक है, और करंट दे रखा है, इसका मतलब Q बराबर होता है IT, क्योंकि अगर मैं टाइम की बात करूं तो टाइम बोला है 1 मिनट I think, है ना, 1 मिनट ही है। चलो भैया 1 मिनट ही तो है, 1 मिनट को हम कैसे लिख सकते हैं, 60 सेकेंड्स, ठीक है जी, ऐसा ही वैल्यू। अब मुझसे बोला गया है कि कितना चार्ज निकालूं, तो I की वैल्यू है 5 एम्पियर, इसके साथ 60 का मल्टीप्लाई निकला 300 कैलोरी, तो 300 कैलोरी इसका आंसर होगा। दो कौड़ी का क्वेश्चन है, तीन सौ, 300 कैलोरी इसका आंसर होगा, यानी D option is the right answer, तो डी ऑप्शन सही उत्तर है। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The conductivity of superconductor, okay, conductivity of superconductor मतलब कितना अच्छा कंडक्ट कर सकता है सुपर कंडक्टर। देखिए नाम जहां तक सजेस्ट कर रहा है सुपर कंडक्टर, तो भैया सुपर कंडक्टर की बात करें तो सुपर कंडक्टर ऐसे होते हैं जिनका कंडक्टिविटी इनफाइनाइट तक जा सकती है, यानी इसकी कंडक्टिविटी इन्फिनिटी हो सकती है। और रेसिस्टेंस कितना होता है, जीरो, इसका मतलब रेसिस्टेंस जीरो तो कंडक्टिविटी कितनी, इन्फिनिटी, यानी इसका आंसर सीधे सीधे ए ऑप्शन होगा, यानी इनफाइनाइट इज द आंसर, यानी इसका आंसर है इनफाइनाइट, ठीक है ना, तो इन्फिनिटी इज द आंसर।
अगला question, a copper wire of length 1 metre and radius 1 millimetre are is joined in series with iron wire, इतना इतना current is pass through the wire, the ratio of current density. अच्छा, करंट डेंसिटी का रिलेशन निकालना है। देखिए करंट डेंसिटी की जहां तक बात आती है, करंट डेंसिटी होता है J equals to I upon A। मुझे पता है क्या होता है I अपॉन ए, क्योंकि उस क्वेश्चन में लेंथ भी दे रखा है और रेडियस भी दे रखा है। लेकिन अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं तो मुझे तो एरिया से मतलब है, लेंथ पे से इसकी कोई डिपेंडेंसी है नहीं। तो अगर लेंथ पर नहीं है तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं I upon pi R square, है ना, पाई आर स्क्वायर लिख सकता हूं। अब क्वेश्चन बोला है कि इन दोनों को हमने सीरीज में कनेक्ट कर दिया, ठीक है, the ratio of current density, हमें दोनों में करंट डेंसिटी बताना है। अब सीरीज में मैं आपको बताऊं ये सीरीज में क्यों कनेक्ट करने की क्यों बोल रहा है। एक्चुअल में ये ये बताना चाहता है कि अगर मैं दो वायर को सीरीज में कनेक्ट कर दूंगा तो करंट भी सेम हो जाएगा। मतलब आपको ये मानकर चलना है कि ऊपर वाली वैल्यू कांस्टेंट है, क्योंकि ऊपर वाली वैल्यू कांस्टेंट होगी तभी तो आप जे का रिलेशन आर स्क्वायर के साथ बना पाओगे। इसलिए इस क्वेश्चन में बोला है कि दोनों वायर को सीरीज में कनेक्ट किया है, श्रेणी क्रम में कनेक्ट किया है। तो अगर सीरीज में कनेक्ट किया है इसका मतलब ये हुआ कि जे किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, वन बाय आर स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल पुट कर दिया जाएगा। अब तो क्वेश्चन बहुत आसान है, ठीक है ना। Current density in the copper and iron wire, ठीक है, तो आपने लिया J copper upon J iron, अगर मुझे निकालूं तो J copper upon J iron निकालूं तो नीचे आयरन का आ जाएगा, ठीक है ना, नीचे आयरन का आ जाएगा यानी थ्री मिलीमीटर, तो ये हो जाएगा आपका थ्री मिलीमीटर अपॉन वन मिलीमीटर का होल स्क्वायर। आप कहें कि भाई मिलीमीटर को मीटर में क्यों चेंज किया? बेटा इसलिए चेंज नहीं किया मेरे बच्चे क्योंकि मिलीमीटर और मिलीमीटर ऊपर और नीचे है, तो मिलीमीटर को अगर आप ऊपर चेंज करोगे नीचे चेंज करोगे तो वैसे ही कैंसिल आउट होगा, तो डिवाइड में तो हम कोई सी भी वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो इसका आंसर जो निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा नाइन इस टू वन, यानी ऑप्शन नंबर इसमें बी ऑप्शन सही उत्तर होगा। तो इसका आंसर बी ऑप्शन होगा। इसीलिए इस क्वेश्चन में बोला है कि सीरीज में कनेक्ट किया है ताकि ये बता सके कि करंट कांस्टेंट है, बस इतना सा अंडरस्टैंडिंग के लिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तीन रेसिस्टेंसेस है ईच ऑफ वन ओम, ठीक है, तीन प्रतिरोध जिनमें हर एक का मान एक एक ओम है, आर ज्वाइंट इन पैरेलल। पहले इनको पैरेलल में कनेक्ट किया और ऐसे तीन सच कॉम्बिनेशन को हमने सीरीज में भी कनेक्ट कर दिया। Then resultant will be, okay question को अगर आप ध्यान से देखें तो क्वेश्चन बोल रहा है कि तीन रेसिस्टेंसेस को मैंने पैरेलल में कनेक्ट किया, ठीक है जी, तीन रेसिस्टेंसेस को पैरेलल में कनेक्ट किया जिन सबकी वैल्यू बोला है कि वन ओम है। बोल रहा है कि ऐसे कॉम्बिनेशन तीन हमने सीरीज में भी कनेक्ट कर दिए, ठीक है जी, तीन सीरीज में भी कनेक्ट कर दिए।
इन सब की भी वैल्यू क्या है, वन है। अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि बताइए इसका आर इक्विवेलेंट कितना होगा। तो क्वेश्चन बहुत आसान है। अगर मैं आर इक्विवेलेंट की बात करूं बेटा तो ध्यान से देखना, वन वन और वन ये तीनों क्या है, पैरेलल में, और मुझे पता है पैरेलल में रिलेशन क्या होता है, आर बाय एन, आर मतलब वन बाय थ्री, तो इन सब का आंसर जो निकलेगा वो कितना निकलेगा, वन बाय थ्री। चाहे तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं one by R equal to one by R one plus one by R two, पर मुझे पता है भाई अगर सेम वैल्यू के रेसिस्टेंस है तो आर बाय एन निकलता है। इन सब की बात करूं तो इन सब का भी आंसर कितना निकल रहा है, वन बाय थ्री। इन सबको भी निकालूं तो इन सब का आंसर कितना निकल रहा है, वन बाय थ्री। और ये सभी क्या है, सीरीज में, सीरीज में बात करूं तो ये हो जाएंगे, एक साथ जुड़ जाएंगे, one by three plus one by three plus one by three, यानी one ohm is the answer. इसका आंसर नंबर होगा सी सही, सी ऑप्शन। तो C option is the right answer. ठीक है, आगे चलते हैं, मिटा दूं, चलो ठीक है। इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कहीं और से आ गया है, इसको छोड़, इसको दोबारा देखेंगे। अब metal wire of specific resistance 64 into ten raise to the power minus six ohm centimetre, ठीक है, 198 सेंटीमीटर इतना, ठीक है। The radius of the wire is, अच्छा एक मेटेलिक वायर है जिसकी लेंथ दी गई है, रेडियस निकालना है और रेसिस्टिविटी दी गई है, ठीक है, रेसिस्टिविटी दी गई है, लेंथ और रेसिस्टेंस दिया गया, हाँ तो ये तो हो जाएगा आराम से। तो रेडियस निकालना है, तो मुझे पता है रेडियस, रेसिस्टेंस और रेसिस्टिविटी का एक ही फॉर्मूला है, रो बराबर आर ए बाय एल। अब क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो रेडियस निकालना है, तो मैं एक काम करता हूं, इसको रेडियस में कन्वर्ट कर देता हूं। रेडियस में कन्वर्ट कर दूं तो ये हो जाएगा R into pi R square upon में एल, ठीक है। रेडियस निकालूं तो यहां से रेडियस बराबर लिख सकता हूं आर बराबर rho into L upon R into pi, और ये क्या हो जाएगा पूरा अंडर रूट। बताइए भाई कोई दिक्कत हो, ठीक है ना। इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसका आंसर जो होगा आप निकाल सकते हैं। रो की वैल्यू दे रखी है 64 into ten raise to the power minus four into length, length की वैल्यू दे रखी है 198 सेंटीमीटर, इसके अलावा आर की वैल्यू, रेसिस्टेंस की वैल्यू 7 ओम, इसके अलावा पाई की वैल्यू होती है 3.14। ये क्वेश्चन हुआ, ये क्वेश्चन हुआ, और इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। जरा सॉल्व करके देखिए कि आंसर कितना आ रहा है।
Four into one ninety eight हो जाएगा, इसकी वैल्यू हो जाएगी बारह छः सौ बहत्तर। ठीक है, इसकी जो वैल्यू निकल कर आएगी वो लगभग मेरे ख्याल से C option is the right answer. इसका जो आंसर रहेगा आप चेक कर लीजिएगा एक बार, 0.024 सेंटीमीटर ही निकल कर आएगा। तो इसका आंसर जो निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा लगभग सी ऑप्शन, है ना। अच्छा, इसको सेंटीमीटर को मीटर में क्यों नहीं चेंज किया, क्योंकि आंसर भी सारे के सारे सेंटीमीटर में ही है। तो आप इसका चेक कर लीजिएगा, इसका आंसर निकलेगा sixty four into ten raise to the power minus six है। यहाँ पर मैंने गड़बड़ कर दी है, हाँ ठीक है, माइनस सिक्स है, वन नाइनटी एट सेंटीमीटर, ठीक है, बाकी सब बहुत सही है। तो आप देख लीजिएगा इसका जो आंसर निकल कर आएगा वो इतना निकल कर आएगा, चेक कर लीजिएगा एक बार, ठीक है। तो कौन सा, सी ऑप्शन, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, in the given circuit the potential of point E. अच्छा, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अगर आप इसको ध्यान से पढ़ें तो ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। सेल वाले सारे क्वेश्चन ही अच्छे होते हैं। जरा क्वेश्चन बना के देखते हैं और इसको ध्यान से देखते हैं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। बैटरी 8 वोल्ट, यहाँ पर एक ई पॉइंट बोला है, ये है 3, ये है नहीं 1 है, ये 5 है, तो ये 1 ओम है, ये 5 ओम है। अब क्वेश्चन बोला है कि बताइए, ये सी पॉइंट दे रखा है, ये डी पॉइंट दे रखा है, ये ए पॉइंट दे रखा है, ये बी पॉइंट दे रखा है। क्वेश्चन बोला है फाइंड पोटेंशियल एट ई। चलिए मुझे बताना है कि फाइंड पोटेंशियल एट ई, मुझे ई पॉइंट पर पोटेंशियल बताना है। जरा देखें, अगर मुझे ई पॉइंट पर पोटेंशियल देखना है तो मुझे सबसे पहले देखना होगा कि मुझे पता है पोटेंशियल डिफरेंस नपता है और इस ई पर निकालना है तो ई पर निकाल देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ई पर यहां पर नेगेटिव होगा कुछ, और ये जो ई पॉइंट होगा यहां पर कुछ नेगेटिव पोटेंशियल यहां से आ रहा होगा, और क्योंकि ये, ये इसका मतलब होता है ग्राउंड, और ग्राउंड का मतलब क्या होता है, जीरो पोटेंशियल। इसका मतलब ये हुआ कि ये क्या है, जीरो पोटेंशियल पर है।
इस पॉइंट को तो लेने का कोई मतलब है नहीं, क्योंकि ये तो सिंपल वायर लगा हुआ है, मतलब जीरो यहाँ पर है तो यहाँ भी कितना होगा, जीरो होगा। और मुझे एक चीज पता है ओम्स लॉ के द्वारा, मुझे पता है कि ओम्स लॉ ये कहता है कि डेल्टा वी जो होता है वो आई आर के बराबर होता है। बड़ा बना देता हूं, तभी मैंने यहां पर डेल्टा लिखवाया था अगर आपको याद हो, क्योंकि अगर पोटेंशियल निकालना है तो पोटेंशियल का एक ही तो फॉर्मूला है, V equals to I R. तो अगर मुझे यहां पर पोटेंशियल निकालना है इस वाले बिंदु पर, तो मुझे इस आर के अराउंड, यहां पर आर के अराउंड कैसे भी करके यहां पर डेल्टा वी निकाल लूं, मेरा आंसर हो जाएगा। तो डेल्टा वी होता क्या है? बेसिकली डेल्टा वी का मतलब ये होता है कि करंट तो तब फ्लो होगा ना जब हायर पोटेंशियल में से, हायर पोटेंशियल यानी उच्च विभव में से लोअर पोटेंशियल को माइनस करोगे, तभी तो ये चीज लिख पाओगे। डेल्टा वी जो हम लिखते हैं वो मतलब क्या हुआ, हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल, तभी तो आई करंट फ्लो करेगा। <coughs> सॉरी, तो हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल नहीं समझ में आया। देखो जैसे मैंने कहा कि भैया हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल ही तो करंट फ्लो करता है। जैसे मैंने कहा दो पॉइंट जोड़ दिए, आपने कहा ये पांच वोल्ट है, ये तीन वोल्ट है, आपने कहा भैया बताइए करंट कहां से कहां फ्लो करेगा, तो ये हायर पोटेंशियल ये है, लोअर पोटेंशियल ये है, करंट यहां से यहां फ्लो करेगा, तभी तो हम लिख पाएंगे delta V equals to I R. Simple सी बात है। तो अगर मैं इसको लिखता हूं कि हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल, तो अगर मुझे इस वाले में निकालना है, इस वाले में पॉइंट ई पर तो निकल आएगा, इस वाले पॉइंट में निकालना है तो मुझे पता है हायर पोटेंशियल कौन सा होगा, ये तो हो नहीं सकता, ये क्या है माइनस में है, ये तो माइनस में है। हायर पोटेंशियल क्या होगा, जीरो वोल्ट होगा ना। देखो जीरो से माइनस छोटा होता है तो माइनस क्या होगा, लोअर पोटेंशियल। नहीं समझे? देखो जैसे मैंने कहा, ये मैंने कहा माइनस थ्री वोल्ट है और ये मैंने कहा माइनस वन वोल्ट है। आपने कहा कौन सा हायर पोटेंशियल है, तो आप बोलेंगे माइनस वन वोल्ट क्या है, हायर पोटेंशियल है। आपने कहा इसको मैं जीरो कर दूं तो आपने जीरो वोल्ट ज्यादा है या ये, तो आप बोलेंगे जीरो पोटेंशियल ज्यादा है क्योंकि ये तो माइनस में है। तो सिंपल सी बात है, अगर मैं हायर पोटेंशियल की बात कर रहा हूं तो हायर पोटेंशियल क्या होगा, ये वाला पॉइंट होगा। यानी मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि V C minus V E जो होगा उसकी वैल्यू किसके बराबर होगी, I R के बराबर होगी। ये समझना आपका जरूरी है, ठीक है ना। मुझे क्या निकालना है, ई पॉइंट पे पोटेंशियल। मुझे मिली निकालने वाली बात क्या है, ये है बस, क्योंकि वीसी तो मुझे पता है कितना है, जीरो है, है ना, क्योंकि वीसी क्या है, जीरो है, ग्राउंड है वो तो, ये तो मुझे पता ही चल रहा है। अब एक काम करते हैं, मुझे पता है रेसिस्टेंस की वैल्यू मुझे पता है इसके बीच में वन ओम है, आर तो मुझे पता है लेकिन आई नहीं पता है मुझे। तो सबसे पहला काम होगा मैं आई निकालूं। आई बराबर होता है V by R equivalent, total V, total V कितना है आठ अपॉन आर इक्विवेलेंट पांच और एक छह, वैल्यू कितनी निकली चार बटा तीन, चार बटा तीन एम्पियर निकल कर आ गया। इसको इसमें पुट कर देते हैं तो मुझे पता है वीसी की वैल्यू जीरो हो गई, माइनस वीई बराबर कितना हो गया, ये हो गया चार बटा तीन इंटू में आर कितना हो गया, रेसिस्टेंस हो गया वन, यानी ये निकल कर आया चार बटा तीन।
माइनस क्योंकि यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा तो वी की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस फोर बाई थ्री, और इतनी वैल्यू इसकी निकल कर आएगी। तो ऑप्शन नंबर इसका आंसर होगा सही, C option is the right answer. तो इसका आंसर सी सही होगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को घर पर जरूर देखिएगा, ठीक है ना। अगले की बात करते हैं, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है a certain piece, a certain piece of silver of given mass to be made a wire. Okay, एक कोई पीस ले लिया, उसका हमने क्या बना दिया, वायर बना दिया, ठीक है। अब क्वेश्चन बोल रहा है कि वायर तो बना दिया, एक पीस ऑफ सिल्वर था जिससे वायर बना दिया, which of the following combination L and A will lead to the smallest resistance. अच्छा ठीक है, वायर बनाया है तो सबसे कम रेसिस्टेंस चाहिए। अब रेसिस्टेंस कैसे कम होता है, ये तो कांस्टेंट होता है, इसका तो कुछ कर नहीं सकते, है ना, मटेरियल पर डिपेंडेंसी है। अब मुझे ये पता है कि अगर मैं एल की वैल्यू को कम से कम कर दूँ और एरिया की वैल्यू सबसे ज्यादा कर दूँ, ये सबसे कम हो जाए, ये सबसे ज्यादा हो जाए, तो आर की वैल्यू क्या होगी, सबसे मिनिमम। तो अगर मुझे ये चाहिए, आर मिनिमम चाहिए, तो मेरे लिए क्या केस रहेगा, एल की वैल्यू कम से कम, एरिया की वैल्यू सबसे ज्यादा। अगर मैं सभी ऑप्शन को देखूँ तो मुझे दिखाई पड़ रहा है कि सी ऑप्शन में ऐसा हो रहा है कि सी ऑप्शन में दोनों की वैल्यू सही सटीक बैठ रही है, क्योंकि मुझे पता है एल की वैल्यू सबसे कम है, कितनी है, एल की वैल्यू है एल बाई टू, और एरिया की वैल्यू सबसे ज्यादा है, कितनी है, टू ए है। इसलिए इसका आंसर जो नंबर होगा वो C option is the right answer. तो सी ऑप्शन का रेसिस्टेंस सबसे कम होगा, तभी तो हम बता पाएँगे रेसिस्टेंस कब कम होगा, तो रेसिस्टेंस कम होगा इसी केस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, अच्छा क्वेश्चन है, आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। The example of non ohmic resistance. Okay, जब मैं आपको बता रहा था तो मैंने आपको बोला था कि नॉन ओमिक होते क्या हैं डिवाइसेस, है ना। अन ओमी प्रतिरोध का मतलब क्या होता है, नॉन ओमिक रेसिस्टेंस का मतलब, नॉन ओमिक रेसिस्टेंस का मतलब ये होता है कि जिनके जो ओम्स लॉ को फॉलो नहीं करते, है ना, जो ओम्स लॉ को फॉलो नहीं करते। ओम्स लॉ का मतलब ये होता है कि जिसमें वी और I का जो ग्राफ बनता है यानी V बढ़ने से जो I बढ़ रहा था वो ऐसा नहीं होता, ऐसा ग्राफ नहीं बनता। ऐसे को हम बोलते हैं नॉन ओमिक रेसिस्टेंसेस। तो हमने ये ग्राफ किसका है, रेसिस्टेंस का है। तो अगर कोई ऐसा फॉलो कर रहा है तो ऐसे को हम क्या बोलेंगे, ओमिक, जो ऐसे को फॉलो कर रहा है। अगर ये सिंपल स्ट्रेट लाइन ना होकर, ऐसी लाइन ना होकर, लीनियर ना होकर किसी तरह मुड़ जाती है तो ऐसे को हम बोलेंगे नॉन ओमिक रेसिस्टेंसेस। मैंने आपको लेक्चर के वक्त बताया था कुछ ऐसे भी मटेरियल्स हैं जो नॉन ओमिक का पाथ करते हैं, फॉलो करते हैं, जिससे मैंने कहा था गैस एग्जाम्पल हो गया। इसके अलावा मैंने आपसे कहा था कि सेमीकंडक्टर भी इसी के अंतर्गत आते हैं। सेमीकंडक्टर की बात करें तो जिसको हम अर्धचालक कहते हैं, और अर्धचालक क्या होते हैं ये भी मैंने आपसे कहा था, इसका एग्जाम्पल लेके भी कहा था कि डायोड जो होता है वो कैसा होता है, नॉन ओमिक होता है। आप लेक्चर को जरूर अटेंड कीजिए, सभी लेक्चर्स को अच्छे से देखिए। तो डायोड क्या होता है, नॉन ओमिक डिवाइस होता है, इसीलिए इसका जो आंसर होगा वो ये होगा। आपको पता हो अगर आपने मॉडर्न फिजिक्स पढ़ी हुई है तो आपने इसका ग्राफ भी ड्रॉ किया होगा कि इसका जो ग्राफ होता है वो ऐसा बनकर आता है। और आपको पता हो ये भी वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स होती है किसकी, डायोड की, है ना। तो अगर आपने ये पढ़ा हो तो बहुत अच्छी बात है मॉडर्न फिजिक्स में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो सही ऑप्शन था सी, डायोड। चलो अगला क्वेश्चन है इनफाइनाइट सीक्वेंस का। चलो देखिए इनफाइनाइट सीक्वेंस का क्या क्वेश्चन है। <clears throat> ये क्वेश्चन भी सेम एज इट इज मैंने करवाया है क्लास में, अगर आप इस क्वेश्चन को करोगे तो आपका बहुत आसानी से हो जाएगा क्वेश्चन। बोल रहा है कि रेसिस्टेंसेस है कुछ, चलो रेसिस्टेंसेस देख लेते हैं क्या है। ये बोल रहा है कि ये R1 है, ये R2 है, देन ये R1 है, देन R2 है, देन ये R1 है, देन R2 है, देन R1 है, देन R2 है। वो ऐसा बोल रहा है ये इन्फिनिटी तक जा रहा है, R1 R2 R1 R2 R1 R2 R1 R2, है ना, यही है। अब भाई लोगों जरा क्वेश्चन समझना। अब मैंने आपसे ये कहा था कि जब भी कोई इनफाइनाइट सीरीज आती है तो सबसे पहला काम ये होता है कि आप ये पहचानें कि कहाँ से रिपीट होना स्टार्ट हो रहा है। अगर आप देखें R1 R2 then R1 R2 then R1 R2 then R1 R2, इसका मतलब R1 R2 रिपीट हो रहे हैं। और कहाँ से रिपीट हो रहे हैं, यहां से रिपीट हो रहे हैं। मैंने आपसे कहा था ये जो इनफाइनाइट सीरीज है, ये जो इन्फिनिटी तक जा रहा है, इसको हम क्या कर देते हैं, लेट द रेसिस्टेंस भी, इसका हम कुछ प्रतिरोध मान लेते हैं। Let the resistance is, let the resistance is X, हम बोल देते हैं इसका कितना है, x है। आप कुछ भी मान सकते हैं, r भी मान सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब मैंने आपको अगला स्टेप बताया था कि इस पूरे का अगर मैंने x मान लिया तो अगर पूरे x में अगर एक दो रेसिस्टेंस और भी जोड़ देंगे तो इनफाइनाइट का अगर x है तो एक आध और जोड़ दो तब भी तो x ही रहेगा, कोई फर्क तो पड़ता नहीं। इस इन्फिनिटी वाले रेसिस्टेंस में अगर ये दोनों भी जुड़ जाएंगे तो क्या फर्क पड़ता है, आंसर तो उतना का उतना ही रहेगा ना, x ही रहेगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं इस पूरे को शॉर्ट कर दूं तो मैंने कहा इसको पूरे को शॉर्ट करने के बाद इसका रिलेशन कुछ ऐसा आ जाएगा, ये कितना है x है, ये R1 है, ये कितना है R2 है, यही क्वेश्चन है। और मैंने कहा था कि पूरे को अगर मैं पूरे में x में अगर ये भी जोड़ूंगा तो आंसर तो x ही रहेगा, क्योंकि इन्फिनिटी का सीरीज का आंसर बदल तो सकता नहीं है, इन्फिनिटी जब ले रहे हैं तो छोटी मोटी बातें तो सेम है। इसका मतलब x और R2 क्या है पैरेलल में, और इसके साथ क्या है सीरीज में, और इन सब का आंसर भी क्या निकालेंगे, x निकालेंगे। आप इसको भी देख सकते हैं, ये भी मैंने क्लास करवाया है। इसकी बात करूं तो ये हो जाएगा x R two upon x plus R two, R one R two upon R one plus R two. इसके साथ में क्या प्लस कर देंगे आर वन का, और इस पूरी वैल्यू को फिर से किसके बराबर रख देंगे, एक्स के बराबर, यही करते थे, ठीक है ना। चलो मिटा देते हैं इसको और सॉल्व करते हैं, जरा देखें और क्या कर सकते हैं। इस रिलेशन की बात करें तो आर वन आर टू की वैल्यू भी शायद दे रखी है, आर वन की दे रखी है वन ओम, आर टू है टू ओम, ठीक है। आर टू की वैल्यू टू ओम है तो मैं इसको टू एक्स पुट कर देता हूं, अपॉन में ये हो जाएगा आपका एक्स प्लस टू, इसके साथ क्या हो जाएगा प्लस में आर वन, आर वन की वैल्यू है वन, इसके बाद कितनी है आर वन, इसके बाद क्या है एक्स, यही रिलेशन है। आर टू और आर वन की वैल्यू मैंने पुट कर दी। अब तो मेरे लिए बहुत आसान है, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनने वाली है, लेकिन मैं बना के बता देता हूं आपको क्या निकलेगा। ये निकलेगा टू एक्स प्लस, ये हो जाएगा एक्स प्लस टू बराबर एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स, यही बचेगा, ठीक है ना। टू एक्स से टू एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, x square minus x minus two equals to zero. X की वैल्यू निकालेंगे तो कितना होगा, एक्स बराबर माइनस वन होगा और टू होगा, क्योंकि x माइनस में आ नहीं सकता तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू के बराबर हो जाएगी, तो ये रेसिस्टेंस क्या हो जाएगा टू ओम, इसका आंसर निकल कर आ जाएगा। तो इसका आंसर नंबर होगा आपका टू ओम, यानी C option is the right answer. तो C option is the right answer. आप मेथड पूरा समझने के लिए मेरे लेक्चर्स में जा सकते हैं, है ना। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, मिटा दूं, ठीक है बेटा।
अगला question, for which of the following resistance decrease on increasing the temperature. अच्छा, क्वेश्चन पूछ रहा है कि इनमें से किसके लिए रेसिस्टेंस की वैल्यू डिक्रीज होती है, मतलब प्रतिरोध घटता है और तापमान बढ़ता है, ऐसा कौन से मटेरियल है? तो आपको मैंने पहले ही बताया था सेमीकंडक्टर्स के केस में ऐसा होता है, और मैंने आपको यह भी बोला था सेमीकंडक्टर्स के केस में टेम्परेचर बढ़ने के साथ रेसिस्टेंस की वैल्यू में कमी आती है, यानी सी ऑप्शन जर्मेनियम इसका आंसर है, सी जर्मेनियम। जर्मेनियम क्या है? सेमीकंडक्टर है, सिलिकॉन जर्मेनियम है ना। नोट डाउन कर लीजिए, नोट डाउन कर लीजिएगा आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए तब तक आप, ठीक है। चले, so the next question is, अगर आप ध्यान से देखें, the resistance of a wire is 20 ohm. Okay, the resistance of a wire is 20 ohm, it is so stretched the length becomes 300। ठीक है, अब एक बात समझिएगा, क्वेश्चन कह रहा है कि मैंने वायर को खींचा है, अगर आप ध्यान से देखें तो वायर को स्ट्रेच किया गया है। पहले भी कहा था कि जब भी हम किसी वायर को खींचते हैं, जब भी हम किसी वायर को खींचते हैं तो वायर को खींचते वक्त आर जो होता है वो एल स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ये बात हमारी हुई थी, है ना। और क्योंकि क्वेश्चन में बोला है कि लेंथ 3 गुना हो जाती है तो लंबाई कितनी हो गई है? 3 टाइम्स हो गई है। तो अगर लंबाई 3 गुना हो गई है तो रेसिस्टेंस की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 9 टाइम्स हो जाएगी। नहीं समझा है? देखो हमने कहा ये कितनी हो गई? 3 गुना, तो मैं पुट कर दूं 3 गुने को तो ये जगह 3 का स्क्वायर, यानी रेसिस्टेंस कितना हो जाएगा? 9 टाइम्स हो जाएगा, 9 गुना हो जाएगा। अगर रेसिस्टेंस 9 गुना हो जाएगा, इसका मतलब पहले कितना था? 20 ओम था, अब की बार कितना हो जाएगा नया? तो आप लिखेंगे 20 इंटू नाइन हो जाएगा, यानी वैल्यू निकल कर आ जाएगी 180 ohm. 180 ohm is the right answer. तो डी ऑप्शन सही उत्तर होगा, तो डी ऑप्शन सही उत्तर होगा, है ना। लंबाई अगर 3 गुना की है तो रेसिस्टेंस कितने गुना हो जाएगा? 9 गुना हो जाएगा। 9 गुना हो जाएगा मतलब 20 पहले था, उसका 9 गुना कितना हुआ? 180 ओम, डायरेक्ट आंसर। तो इसका आंसर होगा 80 ओम, यानी D option is the right answer. मिटा दूं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ठीक है, नोट डाउन करते जाइएगा। 4 रेसिस्टेंसेस है कनेक्टेड इन पैरेलल। देखो बहुत सारे लोग हैं जो क्वेश्चंस को करते वक्त क्वेश्चंस को ना देखकर डायरेक्टली करने बैठ जाते हैं। अपना दिमाग लगाइए, क्वेश्चंस इतना डिफिकल्ट कभी नहीं होता जितना हम सोचकर चलते हैं। अगर इस क्वेश्चन की बात करूं तो इसमें बैटरी दिख नहीं रही है आपको, इसकी वैल्यू 20 वोल्ट है, ठीक है ना, 20 वोल्ट है। इस क्वेश्चन की अगर बात करूं तो बेटा एक बात समझना मेरी, 4 ओम है, 4 ओम है, ये 6 ओम है, ये 6 ओम है। तो आप इसको सॉल्व करने मत बैठ जाना, ये क्वेश्चन बिना सॉल्व होके बिना कॉपी पेन के हो सकता है। ये 20 वोल्ट है, अब क्वेश्चन बोल रहा है कि इसकी वैल्यू भी चार ओम है, इसकी वैल्यू भी चार ओम है, इसकी वैल्यू भी छह ओम है, इसकी वैल्यू भी छह ओम है। अब क्वेश्चन में बोला है कि find the current flowing through four ohm and six ohm resistance. Question बोल रहा है कि इन फोर ओम में कितना करंट जा रहा होगा और सिक्स ओम में कितना करंट जा रहा होगा, ये मुझे बताना है। करंट की वैल्यू मुझे बतानी है। अब अगर ध्यान से देखो तो मुझे एक बात समझ में आ रही है कि दोनों रेसिस्टेंसेस क्या है, सेम है, सेम है। अगर दोनों रेसिस्टेंस सेम है, सोच के देखो, अगर यहाँ पांच बीस करंट आया तो बीस करंट यहाँ पर आया, क्योंकि दोनों रेसिस्टेंस सेम है तो करंट के लिए तो दोनों एक बराबर है, तो ये बीस कैसे बटेगा, दस दस ओम, दस दस एम्पियर में बटेगा। मेरी बात समझ रहे हो? अगर मान लो यहाँ पर बीस आया तो बीस यहाँ कैसे बटेगा, दस दस में तो बटेगा। जब रेसिस्टेंस बराबर होते हैं तो करंट भी सेम बराबर जाएगा। नहीं समझ में आया? देखो हमने पहले भी बात की थी, मैंने आपसे कहा था कि मान लो ये पांच ओम है, ये तीन ओम है, और मैंने आपको कहा था कि करंट सबसे ज्यादा किसमें जाएगा, करंट की वैल्यू इसमें अगर I one है, इसमें आई टू है, तो जिसमें रेसिस्टेंस ज्यादा होता है उसमें करंट की वैल्यू कम होती है, यानी I one greater than होगा कैसे, आई टू से। अगर ये दोनों बराबर ही हो जाए, अगर ये दोनों बराबर ही हो जाए तो बराबर होने के बाद तो करंट दोनों में बराबर जाएगा ना। मेरी बात समझो, अगर यहां से करंट आई गया, यहां से करंट आई गया, यहां से करंट आई गया, तो यहां पर सेपरेट होने के बाद कितना होगा, I one और आई टू। और ये बात सिंपल सी बात है कि अगर रेसिस्टेंस सेम है, प्रतिरोध का मान सेम है, तो रेसिस्टेंस सेम होने का मतलब है कि I one हमेशा आई टू के बराबर होगा। ये यहां पर जाने के बाद फिर से कंबाइन होगा, यहां पर फिर से कंबाइन होगा, ये दोनों आएंगे करंट, और यहां फिर से कितने जाएंगे, I one I total current हो जाएगा, ये I one I to जाएंगे, फिर से प्लस होकर आई बन जाएंगे, फिर से ये डिवाइड होंगे। मेरी बात देखना, फिर से डिवाइड होंगे तो फिर से क्या है, छह ओम छह ओम। अगर इसमें I three मान लूं, फिर आई फोर मान लूं, क्योंकि यहां पर भी रेसिस्टेंस सेम है, तो मुझे पता है I three भी किसके बराबर होगा, आई फोर के बराबर होगा। चाहे आप निकाल सकते हो, पर निकालने की कोई जरूरत है ही नहीं है क्वेश्चन में। यानी सिंपल सी बात है कि चार ओम और छह ओम में जाने वाला करंट तो सेम होने वाला है, क्योंकि इसमें जो करंट जाएगा वही इसमें जाएगा, क्योंकि रेसिस्टेंस इसकी वैल्यू सेम है, ठीक है ना। और अगर करंट सेम है तो अगर आप सभी ऑप्शन को चेक करो तो सिर्फ डी ऑप्शन एक बैठ रहा है जिसमें दोनों की वैल्यू सेम दे रखी है, क्योंकि दोनों में करंट बराबर बटा बटेगा। जैसे बीस गया तो बीस गया तो दस दस गया, बीस गया तो फिर से दस दस गया। तो सिंपल सी बात है, दोनों की वैल्यू सेम होने वाली है, यानी डी ऑप्शन इसका डायरेक्टली आंसर लगाया जा सकता है। इस क्वेश्चन में ऐसी कोई खास बात नहीं है जिसके बारे में आप बात करें, लेकिन फिर भी आप निकालना चाहते हो तो मैं निकाल के बता देता हूं क्वेश्चन में क्या है। आपने बोला चलो करंट निकाल कर देख लेते हैं क्या दो एम्पियर ही आ रहा है। तो अगर करंट देखना चाहते हो तो मुझे पता है करंट के लिए आई निकालना पड़ेगा टोटल। आई बराबर क्या होता है, V by R equivalent total current. दो और दो चार और चार पैरेलल में, पैरेलल में दो चार और चार का आंसर दो ओम होता है, मुझे डायरेक्टली पता है। छह ओम और छह ओम का आंसर आर बाय एन से कितना निकलेगा, तीन ओम, आधा हो जाता है पैरेलल। तो दो और तीन कितना हुआ, पांच, पांच हुआ मतलब बीस अपॉइंट पांच कितनी वैल्यू निकल कर आई, चार एम्पियर का करंट आया। एक बात बताइएगा, अगर यहां पर चार एम्पियर का करंट आया चार एम्पियर का करंट आया तो दो भागों में कैसे वैसे बटेगा, दो एम्पियर और दो एम्पियर। इसका मतलब ये हुआ कि आंसर कितना आएगा, दो एम्पियर निकल कर आएगा। यही मेरा क्वेश्चन था, बस कोई क्वेश्चन में खास कमी नहीं थी। वैसे तो मैं डायरेक्टली ऑप्शन देखकर ही इसको क्रैक कर सकता था, बहुत बड़ी बात नहीं है, ऐसे क्वेश्चन देखकर ही क्रैक हो जाते हैं, है ना। प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप भी क्वेश्चंस को देखकर ही क्रैक कर पाओगे। चलो अगली बात, ठीक है बेटा, आया अगला question. An electric wire of length, an electric wire of length I, अच्छा ठीक है, an area of cross section A has resistance R ohm, another wire of same material having the same length and area of cross section 4A as resistance. Okay, दोनों के देखिए अगर मैं बात करूं तो नया का रेसिस्टेंस पूछा है और दोनों का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बदल दिया गया है, लेंथ सेम है, तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, ये तो क्यों पूछ लिया गया है। चलो फिर से देख लेते हैं। हमने कहा ठीक है, मुझे पता है कि एरिया जो होता है, रेसिस्टेंस जो होता है वो किसके खींचा है क्या वायर, ऐसा कुछ है? नहीं नहीं नहीं, ठीक है, लेंथ तो सेम है ना, तो लेंथ सेम है तो एरिया के डायरेक्ट इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। देखो ये क्वेश्चन मैंने कैसे बोला कि R is inversely proportional to A square क्यों नहीं लिखा? आप R is inversely proportional to A square तब लिखते हैं जब एल की वैल्यू चेंज होती है, है ना, क्योंकि एक्सपेंड करते वक्त होता है या एक्सपेंड या ये इस क्वेश्चन में साफ साफ बोल दिया है कि R is inversely proportional to A होगा, क्योंकि लेंथ क्या दे रखी है, सेम दे रखी है, क्योंकि लेंथ सेम है इसलिए क्या रिलेशन लगेगा, ये लगेगा, मेरे को पता है। अब क्वेश्चन में ये बोला गया है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, फोर, फोर कर दिया है, चार कम कर दिया है, इसका मतलब आर की वैल्यू क्या निकल कर आएगी, वन बाय फोर टाइम्स हो जाएगी, यानी इसका रिलेशन होगा आर बाय फोर, यानी B option is the right answer. तो बी ऑप्शन सही उत्तर होगा, है ना। चार गुना कर दिए तो नीचे चार पुट कर दिए सीधे सीधे, तो B option is the right answer, तो इसका आर बाय फोर सही उत्तर होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। A wire is broken into four equal parts. A packet is formed by keeping the four wires together. The resistance of the pocket in comparison to the resistance will be, okay, कितना होगा रेसिस्टेंस ये बताना। एक बात समझो मेरी, क्वेश्चन क्या बोल रहा है मैं आपको बताऊं। क्वेश्चन बोल रहा है कि एक वायर था और इस वायर को चार भागों में कट कर दिया है। चार भागों में कट कर दिया है मतलब एक भाग, दो भाग, तीन भाग और चार भाग। मेरी बात समझ रहे हो? फिगर थोड़ा सही नहीं बनाए, पर आप समझ लीजिएगा इसको चार भागों में कट कर दिया है। Uniform area of cross section है, चार भागों में हमने कट कर दिया है। अब क्वेश्चन ये बोल रहा है कि चारों को मैंने एक पैकेट में रख दिया है एक साथ। अब एक साथ रखने का मतलब क्या हुआ? आपको पता है जैसे माचिस की तीलियाँ रखते हैं, माचिस की तीलियाँ कैसे रखते हैं? एक के बगल में एक के बगल में एक। इसका मतलब ये हुआ कि अगर इसको टुगेदर रखोगे एक साथ, एक साथ एक पैकेट में रखोगे तो कैसे रखा गया होगा? एक ऐसे, फिर एक ऐसे, फिर एक ऐसे और फिर एक ऐसे, ऐसे रखा गया। ये क्या हुआ? पैकेट बना लिया गया है साथ में रखकर सबको, ऐसे को काट कर ऐसे में रख दिया। अब क्वेश्चन ये बोल रहा है कि इसका रेसिस्टेंस कितना होगा पहले वायर के कंपैरिजन में, तो इसका नया रेसिस्टेंस क्या होगा इस पूरे का। मतलब ये हुआ कि अगर मैं इनको ऐसे काट दूँ तो इनको अगर मैंने पैरेलल में कनेक्ट कर दिया है तो इनका रेसिस्टेंस कितना हो जाएगा, बस इतनी सी बात है। तो इनको पैरेलल में कनेक्ट करने के बाद इनका रेसिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये क्वेश्चन का कहना है। क्योंकि मुझे पता है पहले का रेसिस्टेंस आर था, तो एक बात बताइएगा, अगर मैं इसको कट करूँगा तो कट करते वक्त R is directly proportional to L होता है, है ना? एक्सपेंड तो कर नहीं रहे, खींच तो रहे नहीं। तो अगर इसका रेसिस्टेंस आर था तो इन सभी भागों का रेसिस्टेंस कितना होगा? R by four, R by four, R by four और आर बाय फोर। बहुत आसान है। लेंथ अगर फोर टाइम्स डिक्रीज हुई है मतलब रेसिस्टेंस भी फोर टाइम्स डिक्रीज होगा। अब इन सबको अगर पैरेलल में रख दिया तो इन सबको अगर पैरेलल में जोड़ दो तो इनका आर इक्विवेलेंट निकलेगा पैरेलल में। पैरेलल में होता है, मुझे पता है अगर सभी बराबर हैं, सभी की वैल्यू आर बाय फोर है तो आर इक्विवेलेंट होता है आर बाय एन के बराबर। आर कितना है? आर बाय फोर अपॉन कितने हैं ऐसे? चार। कितनी वैल्यू निकल कर आएगी? आर बाय सिक्सटीन, यानी इसका जो आंसर निकल कर आएगा वो आर बाय सिक्सटीन होगा और ऑप्शन नंबर होगा इसका डी, डी ऑप्शन यानी वन बाय सिक्सटीन टाइम्स हो जाएगा, यानी one by sixteen of first. First कितना था? आर। तो इसका आंसर होगा डी ऑप्शन यानी वन बाय सिक्सटीन ऑफ फर्स्ट। तो ये क्वेश्चन का कहने का मतलब है, क्वेश्चन कह रहा है कि एक बड़े से रेसिस्टेंस को, एक बड़े से वायर को चार छोटे हिस्सों में बांट दिया, उनको एक, एक साथ रख दिया, तो बताइए पैकेट के अंदर इनका इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस कितना बनेगा, यानी इसका तुल्य प्रतिरोध कितना बनेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, टेम्परेचर कोफिशिएंट दे रखा है। अच्छा, क्वेश्चन जरा देखें क्या है। क्वेश्चन बोला है कि the temperature coefficient of resistance wire इतना दे रखा है। अब बेटा देखो, मुझसे बोल दिया गया है कि भैया दोनों की वैल्यू दे रखी है, चलो ठीक है। अगर दोनों की वैल्यू दे रखी है तो वैल्यू दे रखी है अल्फा की, अल्फा की वैल्यू कितनी है बेटा, zero point zero, zero point zero zero one two five, okay, पर डिग्री सेंटीग्रेड होगा, ठीक है, डिग्री सेंटीग्रेड में तो डिग्री सेंटीग्रेड में ही आंसर रखेंगे। At 300 kelvin its resistance is 1 ohm, तो मुझसे बोला है 300 केल्विन पर इसका रेसिस्टेंस कितना है, 1 ओम है, ठीक है। 300 केल्विन का मतलब ये हुआ कि टेम्परेचर जब 27 डिग्री सेंटीग्रेड है तो रेसिस्टेंस कितना है, तो रेसिस्टेंस की वैल्यू है R equal to 1 ohm है। तो पूछा है ऐसा टेम्परेचर बताइए जब इसका रेसिस्टेंस 2 ओम हो जाए, तो इसको बताना है, जब मुझे बताना है जब इसका रेसिस्टेंस 2 ओम हो जाएगा तो टेम्परेचर की वैल्यू क्या रही होगी, ये क्वेश्चन है। अल्फा की वैल्यू दे रखी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। मुझे रिलेशन पता है टेम्परेचर इसका आर टी बराबर होता है R zero into one plus alpha T, one minus भी होता है, कुछ लोग बोले भी बिल्कुल वायरस हो सकता है, लेकिन क्योंकि वायर, वायर की बात की है तो वायर किसके बनते हैं, मेटल्स के ही बनते हैं नॉर्मली, तो हम प्लस ही यूज करेंगे, ठीक है ना। और वैसे भी अल्फा पॉजिटिव बताया गया है तो हमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, तो हमने कहा ठीक है पॉजिटिव अल्फा है। अब क्वेश्चन की बात यह है कि 1 ओम का रेसिस्टेंस ये क्या है, 0 केल्विन पर रेसिस्टेंस। हमने कहा ठीक है। क्वेश्चन बोला है कि 1 ओम का रेसिस्टेंस दे रखा है किस पर, आर जीरो वैसा का वैसे ही हमें पता ही नहीं है 0 केल्विन पर कितना रेसिस्टेंस है, इसकी वैल्यू हो जाएगी 1 प्लस अल्फा की वैल्यू कितनी है 00125, इसके साथ टी की वैल्यू क्या है 27 डिग्री सेंटीग्रेड, डिग्री सेंटीग्रेड में रखेंगे क्योंकि ये भी डिग्री सेंटीग्रेड में है। हमने कहा ठीक है, ये हो गया मेरा पहला ऑप्शन, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की तरफ ले चलते हैं। अगली बात मुझसे ये कह रहे हैं 27 डिग्री सेंटीग्रेड पे 1 ओम है, ठीक है, यहाँ से आर, आर की वैल्यू निकल आई, कोई दिक्कत नहीं। अब हमने कहा ठीक है, सेकंड की बात करें तो सेकंड में बोला है कि 2 ओम कब हो जाएगा, जब 2 ओम कब हो जाएगा वो टेम्परेचर बताना है, 0.00125 इंटू टी, ये मुझे टेम्परेचर बताना है, ये सेकंड इक्वेशन। अब हमारे पास दो काम हो सकते हैं। देखो पहला काम हो सकता है कि यहां से आर जीरो की वैल्यू निकाली जाए और इस आर जीरो को यहां पर पुट कर दिया जाए, एक काम तो ये हो सकता है। या फिर क्या कर सकते हैं, यहां से ना डिवाइड करते, आप क्या करें, इन दोनों इक्वेशन को डायरेक्टली डिवाइड कर दें, बात तो एक ही है। तो इन दोनों को मैं क्या करता हूं, डिवाइड कर देता हूं।
और डिवाइड करके इन दोनों की वैल्यू निकाल देता हूं, और यही मेरा क्वेश्चन निकल कर आने वाला है। इसको डिवाइड कर देते हैं तो ये हो जाएगा वन बाय टू बराबर one plus zero point zero zero one two five into twenty seven upon one plus zero point zero zero one two five into T. यहाँ से बस टी की वैल्यू निकालनी है और टी की वैल्यू निकाल ली तो आपका आंसर हो गया। इसको और सॉल्व कर लेते हैं, इसका सॉल्व करेंगे हो जाएगा one plus zero point zero zero one two five into T, इधर टू का मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा टू प्लस ये दो, दो का मल्टीप्लाई इसमें भी हो जाएगा, सत्ताईस में चौवन हो जाएगा, चौवन into zero point zero zero one two five. यहाँ से टी की वैल्यू निकालोगे, यहाँ से टी की वैल्यू निकालोगे तो निकल कर आएगी लगभग इसकी वैल्यू, चलो निकाल लेते हैं दोबारा, कितना टाइम लगेगा। चलो इसकी जो वैल्यू निकल कर आएगी तो आप देखेंगे इसकी वैल्यू निकल कर आएगी लगभग आठ सौ चौवन डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसकी वैल्यू निकल कर आएगी लगभग आठ सौ चौवन डिग्री सेंटीग्रेड। और अगर आठ सौ चौवन को लिखोगे तो इसको प्लस कर लेना, आठ सौ चौवन प्लस दो सौ तिहत्तर निकाल लीजिएगा, इसकी वैल्यू निकल कर आ जाएगी ग्यारह सौ सत्ताईस, दिख रहा है आपको ग्यारह सौ सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड, चारों तीन सात, ग्यारह तीन ग्यारह सौ सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड। इसकी वैल्यू जो निकल कर आएगी ग्यारह सौ सत्ताईस केल्विन निकल कर आ जाएगी। ये मेरे क्वेश्चन का आंसर होगा। इस तरीके से इस क्वेश्चन को रिप्रेजेंट किया जाएगा, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन होगा इस तरीके से निकल कर आ जाएगा, ठीक है, ठीक है। चलो नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर है D option, D option is the right answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये तो बहुत आसान है, क्वेश्चन पूछा है डायरेक्टली फॉर्मूला ही पूछा है। अच्छा तो भाई देखो resistance of a wire, wire बोल रखा है तो सिंपल सी बात है, इसका आंसर होगा आर टी बराबर R zero into one plus alpha T. ये अभी फॉर्मूला लिखा था, यानी A option is the right answer. तो इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, ए ऑप्शन सही उत्तर होगा। <clears throat> ठीक है, चलो क्वेश्चन पूछा है effective resistance between point A and B in the figure is. अच्छा मुझे निकालना है इफेक्टिव रेसिस्टेंस किसके बीच में, ए और बी के बीच में, तो थोड़ा फिगर बनाना पड़ेगा।
सबकी वैल्यू थ्री थ्री दे रखी है, बीच वाले की सिक्स है। चलो three ohm, three ohm, three ohm, three ohm और सिक्स ओम। किसके बीच में निकालना है? ए और बी के बीच में, यानी इन दोनों पॉइंट के बीच में बताना है कितनी होगी इक्विवेलेंट, है ना। चलो <clears throat> अगर इक्विवेलेंट निकालना है तो एक बात समझना, ये सबसे लास्ट में सॉल्व होगा। इसकी बात करूं तो ये दोनों क्या है, सीरीज में, सीरीज में है तो इन दोनों का आंसर कितना निकलेगा, तीन और तीन छह, ठीक है। अगर छह है तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, तो मैंने कहा ये हो गया छह ओम, ये हो गया छह ओम, तो ये तो थोड़ा सही बना दूं, ये हो गया छह ओम, ये हो गया छह ओम, ये दोनों पैरेलल में है, अभी हमें पता ही चल रहा है, लेकिन फिर भी हम पूरा सॉल्व करेंगे। ये हुआ तीन ओम, ये हुआ छह ओम। अगले अगर सर्किट की बात करें तो देखना मेरी बात, ये दोनों छह और छह किसमें दिख रहे हैं, पैरेलल में, क्योंकि ये सिंपल सी वायर क्या है, इस पर जुड़े हुए हैं। तो अगर छह और छह का आंसर निकालूं तो कितना निकल कर आ जाएगा, तीन निकल कर आ जाएगा। मेरी बात समझना, इनकी वैल्यू कितनी निकलेगी, छह और छह की तीन ओम, ठीक है। मिटाना पड़ेगा फिगर इधर से। अब क्या करेंगे, उन दोनों को ऊपर वाले को सॉल्व कर देंगे, तो ये छह और छह का आंसर कितना निकला, तीन ओम निकल कर आया। मेरी बात समझना, ये दोनों अब क्या बन गए, एक ही बन गए, एक ही बन गए, तो मैं इनको यही मिटाकर क्या कर देता हूँ, वन बना देता हूँ, सीधे सीधे एक ही बचा, क्या बन जाए, ये बचा तीन ओम। अब मेरी बात समझना, मुझे निकालना है ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में निकालना है, तो ये दोनों क्या है, एक ही वायर से जुड़े हुए दिख रहे हैं, तो तीन और तीन क्या है, फिर से छह है, तो तीन और तीन का आंसर कितना निकल कर आ रहा है, फिर से छह, इसका फिर से निकला छह, और छह और छह क्या चले गए पैरेलल में, तो आपने बोला पैरेलल में मतलब कितना हुआ, इसका आंसर होगा तीन ओम, तो इसका आंसर होगा तीन ओम। डायरेक्टली कर सकते हो, इसका आंसर बहुत बड़ी मुश्किल नहीं है, क्योंकि तीन और तीन क्या हो गए छह, और छह और छह क्या चले गए पैरेलल में, तो पैरेलल में मतलब छह और छह का आंसर तीन, तो इसका आंसर नंबर होगा सी ऑप्शन, यानी C option is the right answer. ठीक है बेटा, ठीक है। चलो, जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ज्यादा आती जाएंगी ये सब बातें, बोलने वाली होती हैं, कोई भी बिना प्रैक्टिस के ऐसे नहीं कर सकता है ना। थोड़ा आप प्रैक्टिस करोगे तो आपके लिए बहुत आसान चीजें हो जाएंगी, ये सब आपके ही ऊपर है। Electrical wire is connected to a EMF, ठीक है, the current I is measured in the ampere according to the Ohm's law. Ohm's law भैया बैटरी कनेक्ट कर दोगे तो ओम्स लॉ क्या हो जाएगा, E equals to I R, otherwise क्या होता है, V equals to I R. Question में है ही कुछ नहीं, तो इसका आंसर निकल कर आ जाएगा B option, B option is the right answer. Ohm's law यही के तो कहता है, बैटरी जितने की लगा दो, ई लगा दो, वी लगा दो, तो इन्होंने बोला है ई लगा दी है तो E equals to I R. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जरा देखना। The equivalent resistance of a resistor connected in series is always, देखिए ये बोल रहा है कि अगर सीरीज में, ये क्वेश्चंस भी मैंने आपको सारे के सारे कराए हैं, अगर आप क्वेश्चन देखो तो क्वेश्चन ये कह रहा है इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस जो सीरीज में कनेक्टेड है उन सबका इस सीरीज में कनेक्टेड है। अच्छा एक बात समझना, मुझे पता है अगर मैं सीरीज में कनेक्ट कर दूँ, तीन और तीन मान लो मैंने सीरीज में कनेक्ट कर दिया, तीन और तीन का आर इक्विवेलेंट कितना निकलेगा, छह ओम। ये बात समझ रहे हो, तीन और तीन अगर मैं सीरीज में कनेक्ट कर दूँ, राइटिंग खराब हो रही, चलो ये भी तीन ओम है और ये भी क्या है, तीन ओम है। तीन तीन ओम का अगर मैं इक्विवेलेंट निकालूं तो कितना निकलेगा, R equivalent equals to six ohm. अब जो सिक्स ओम है, अगर आप ध्यान से देखो तो सिक्स ओम इसके इंडिविजुअल से भी ज्यादा है। <clears throat> सिक्स ओम की जो वैल्यू है वो थ्री ओम से भी ज्यादा है और थ्री ओम से भी ज्यादा है। इसका मतलब सिक्स ओम की वैल्यू इंडिविजुअल यानी इक्विवेलेंट की वैल्यू हमेशा किससे ज्यादा होती है, equivalent is always greater than, is always greater than individual, हमेशा हर एक से बड़ी ही होगी, कुछ भी कर लीजिए हमेशा इंडिविजुअल हर एक से बड़ी होगी क्योंकि प्लस होगा। अगर क्वेश्चन में बोले हैं तो क्वेश्चन में देखो less than the lowest of the, नहीं भैया कभी कम तो हो ही नहीं सकती है। इक्वल टू द मीन, नहीं भैया ऐसा भी नहीं हो सकता। Equal to the sum of component, ठीक है। In between the lowest and highest, नहीं भैया। तो इसका आंसर जो नंबर निकल कर आएगा ये क्या ऑप्शन में हो रखा है, ए बी, चलिए बी ऑप्शन की बात करें तो इसका जो आंसर निकल कर आ जाएगा वो क्या हो जाएगा, सिंपल सी बात है, इतना निकल कर आ जाएगा, ठीक है। कुछ और हो गया, ये बी ऑप्शन कुछ लिख गया है। चलो तो हमने कहा इसका जो आंसर निकल कर आ जाएगा वो क्या हो जाएगा, सभी कंपोनेंट का सीधे सीधे रेसिस्टर हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। तो option number C is the right answer, ठीक है ना, ठीक है। चलो अगली बात करते हैं। Two wires of same material are given. The first wire is twice as long as the second and has the twice the diameter of second. Okay, twice the diameter of second. First wire is twice as long as the second. ठीक है, दोनों चीजें बोल दी गई हैं। अच्छा, क्वेश्चन बोला गया है कि जो पहला वायर है वो मेरा डबल है, किससे, सेकंड से, है ना। तो first wire is twice as long as the second wire, जितना सेकंड है उसका दो गुना है, ठीक है। और डायमीटर जो है उसका twice the diameter of second, और उसका जो डायमीटर है, डायमीटर या रेडियस भी कितना होगा, ट्वाइस। देखो बेटा डायमीटर जितना होगा उतनी रेडियस भी होगा, सिंपल सी बात है। तो अगर डायमीटर है डबल तो रेडियस भी डबल होगा, तो मेरे को तो रेडियस से मतलब होने वाला है, तो ट्वाइस द डायमीटर, ठीक है। The resistance of the first will be, तो पूछा है फर्स्ट का रेसिस्टेंस कितना होगा, तो फर्स्ट का रेसिस्टेंस बताया है कितना होगा, ठीक है। हमें पता है फर्स्ट का रेसिस्टेंस निकालना है, मुझे पता है R one by R two equals to क्या होता है, इन दोनों की बात करें तो मुझे पता है rho L by A, R बराबर होता है रो एल बाय ए, यहाँ से पाई आर स्क्वायर कर देता हूँ, इस रिलेशन को बना दूंगा तो आर जो होगा वो directly proportional to L by R square बन जाएगा, और अगर एल बाय आर स्क्वायर बन जाएगा तो इसको यहां पर पुट करूंगा तो आर ऊपर चला जाएगा, यानी R two square upon R one square into में हो जाएगा L one by L two, यही बनेगा। तो मेरे पास ये फॉर्मूला बन गया। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है उस चीज को देख लेते हैं। मुझसे पूछा है पहले का रेसिस्टेंस निकालना है, आर वन निकालना है, दूसरे का रेसिस्टेंस मान लेते हैं आर है, ठीक है, दूसरे का रेसिस्टेंस आर मान लेते हैं, पहले का रेसिस्टेंस निकालना है, आर टू कितना है, तो बाद का रेडियस की बात करें तो बाद का रेडियस नहीं, हम पहले वाले का रेडियस लिख देते हैं, तो ये जगह R two upon two R two का होल स्क्वायर, इसके साथ में L one by L two, तो पहले का एल कितना हो जाएगा two L two upon L two, यही बचा। देख लो अपने दिमाग खोलकर, आंखें खोलकर, है ना। आर टू से आर टू कैंसिल आउट हो जाएगा, एल टू से एल टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आर वन की वैल्यू जो निकल कर आएगी वो निकल कर आएगी, ये हो जाएगा एक बटा चार, एक बटा चार इंटू दो, इसकी वैल्यू निकल कर आ जाएगी आर बाई टू के बराबर, यानी इसका रेसिस्टेंस आधा हो जाएगा, यानी आधा होगा। तो आंसर है दूसरे तार के प्रतिरोध से आधा, तो इसका option number B is the right answer. तो दूसरे के दूसरे का रेसिस्टेंस ये है, तो दूसरे के रेसिस्टेंस का आधा, तो आधा मतलब ये हुआ कि इसका आंसर होगा आपका बी ऑप्शन, तो B option is the right answer, तो इसका आंसर होगा बी ऑप्शन। देख लीजिए, देखो भैया क्वेश्चन बोल रखा था कि पहले की लेंथ कितनी है, डबल है, रेसिस्टेंस कितना है, डबल है। तो अगर लेंथ और रेडियस के साथ रिलेशन लगाएं तो लेंथ और रेडियस के साथ रिलेशन बनेगा ये। अब अगर मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, R one by R two equals to L one by L two into R two by R two, R one का स्क्वायर, ऐसे लिख दिया। आर वन की वैल्यू मुझे पता है, एल वन की वैल्यू पता है, इन दोनों को यहाँ पुट कर दिया, सॉल्व कर दिया। आर वन निकालना था पहले का रेसिस्टेंस, तो पहले का रेसिस्टेंस कितना निकल रहा है, दूसरे रेसिस्टेंस का आधा, बस इस तरीके से हम बोल सकते हैं। चलिए क्वेश्चन है अगला, तीन रेसिस्टेंसेस है वन ओम की, each are connected in parallel. तो बात समझना, तीन रेसिस्टेंसेस एक एक ओम के तीनों पैरेलल में कनेक्ट किए गए, फिर ये सीरीज में कनेक्ट किए हैं दो बाय तीन ओम से। तो ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा, एक एक और एक, एक एक ओम के तीन रेसिस्टेंस है, ये तीनों कनेक्टेड है फिर से दो बाय तीन ओम से। और मुझसे पूछा है कि इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस की वैल्यू क्या रही होगी, ठीक है, रिजल्टेंट निकालना है, ठीक है, बहुत आसान है। अब तो मेरे लिए आसान है, इन तीनों की वन वन ओम का आंसर कितना निकलेगा, पैरेलल में वैल्यू होती है आर बाय एन के बराबर, यानी वन बाय थ्री के बराबर। One by three two by three के साथ क्या है, सीरीज में है, सीरीज में है यानी आर बाय इक्विवेलेंट निकलेगा one by three plus two by three, यानी वन इसका आंसर निकल कर आएगा। इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो इसका आंसर होगा वन ओम, यानी C option is the right answer.
सी ऑप्शन। ठीक है, चलो। The lowest resistance which can be obtained by connecting 10 resistors each of 1 by 10 ohm. Okay, तो वो lowest resistance which can be obtained by connecting 10 resistor each of, चलो क्वेश्चन ये कह रहा है कि भैया जो आ, सबसे कम रेसिस्टेंस हम कितना बना सकते हैं वन बाय टेन को कनेक्ट करके। देखो अगर मैं वन बाय टेन को कनेक्ट करूं तो आप सोचो कि रेसिस्टेंस किस में कम होता है, तो आपको पता होगा कि पैरेलल में जो होता है, समांतर क्रम में जो रेसिस्टेंस को जोड़ते हैं तो उसकी वैल्यू हमेशा कम निकल कर आती है। अब वन बाय टेन की अगर वैल्यू है और ऐसे दस रेसिस्टेंस है तो उसकी सबसे कम आएगी, कब आएगी? जब सबको हम पैरेलल में जोड़ देंगे। सीधी सी बात है, पैरेलल में रेसिस्टेंस क्या होता है? कम होता है। तो दस सौ रेसिस्टेंस जो आपके पास है, दस को दस को दस आप क्या करें, पैरेलल में जोड़ दें। अगर मैं इन सबको पैरेलल में जोड़ दूंगा तो आंसर कितना निकलेगा? मुझे पता है आर की वैल्यू कितनी दे रखी है, आर की वैल्यू दे रखी है वन बाय टेन ओम, ठीक है, और ऐसे कितने हैं रेसिस्टेंस, दस ओम है, तो इन सब का आंसर कितना निकलेगा? मुझे पता है आर इक्विवेलेंट की वैल्यू होती है आर बाय एन के बराबर, यानी वन बाय हंड्रेड इसका आंसर होगा। तो सबसे कम रेसिस्टेंस कितना निकल सकता है? वन बाय हंड्रेड ओम के बराबर हो सकता है, यानी सी ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। इससे कम नहीं जा सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, चलो। The resistance of a wire of uniform diameter D and length L is R. ठीक है, the resistance of a wire of uniform diameter D and length L is R. The resistance of another wire of same material but diameter 2D and length 4L will be. Okay, question बोल रहा है कि मुझे रेसिस्टेंस निकालना है जिसका यूनिफॉर्म डायमीटर है और लेंथ L is R है। ठीक है, सब कुछ वैल्यू मुझे पता चल गई। The resistance of another wire but diameter to and length. ठीक है, क्वेश्चन बहुत आसान है। मुझसे बोला गया है कि भैया डायमीटर और लेंथ के साथ लोचा है, तो मुझे पता है कि डायमीटर और लेंथ के साथ अगर रिलेशन निकालें तो R one by R two जो होता है वो L one by L two के बराबर होता है, बराबर। अगर आपको रिलेशन मेरा याद हो तो मैंने आपको बताया था ये A two by A one के बराबर होता है। इसके साथ साथ मैंने बोला था R two square upon R one square के बराबर होता है। ये डायमीटर के केस में लिखा है ना, यही लिखा था हमने रिलेशन। अब मुझे रेसिस्टेंस निकालना है कि कितना हो जाएगा, ठीक है, are to निकालना है। तो एक बात समझना, are to निकालूं तो मैं लिख सकता हूं R upon R two. R two मुझे निकालना है, पहले का रेसिस्टेंस आर है, मुझे मतलब किससे है, डी टू से और लेंथ से, तो मैं इसको लिख सकता हूं, ठीक है, मैं इसको लिख सकता हूं इस प्रकार से, आर बराबर क्या होता है, रो एल बाय ए। मैं रिलेशन को अगर मैं बनाऊं तो मैं इसको लिख सकता हूं R one by R two equals to हो जाएगा, इसका रिलेशन लिख सकता हूं L one by L two into में नीचे वाली चीज ऊपर चली जाएगी, यानी into D two square by D one square. भैया रेडियस लिखें या डायमीटर लिखें, बात तो एक ही है। अगर मैं इस रिलेशन को और लिख दूं तो पहले का रेसिस्टेंस मुझे पता है कितना होगा, पहले का रेसिस्टेंस आर है, बाद का रेसिस्टेंस निकालना है, पहले की लेंथ एल है, बाद की लेंथ जो है वो कितनी है, लेंथ है फोर एल इंटू, आपको दिख रहा हो लेंथ फोर एल। इसके अलावा पहले का डायमीटर दे रखा है, दूसरे का डायमीटर दे रखा है टू डी, पहले का डायमीटर डी होगा, हाँ पहले का डायमीटर, दूसरे का डायमीटर टू डी, तो टू डी का होल स्क्वायर अपॉन में क्या हो जाएगा, डी का होल स्क्वायर। ये मेरा रिलेशन है, एल से एल कैंसिल आउट हो जाएगा, आर अपॉन आर टू निकालेंगे तो इसकी वैल्यू निकल कर आ जाएगी, ये हो जाएगा फोर डी स्क्वायर, तो ये जाएगा फोर, फोर से फोर कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी are to की वैल्यू भी किसके बराबर निकल कर आ जाएगी, वन के बराबर, यानी are two equals to निकल कर आ जाएगा आर के बराबर। तो इसकी वैल्यू सिंपल सिंपल आर के बराबर निकल रही है, तो B option is the right answer, तो बी ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। बहुत, ये तो सही है, क्वेश्चन तो बहुत आसान है। तो आपने दूसरे का डायमीटर कितना है टू डी, टू डी का होल स्क्वायर कितना होगा four D square, four D square से D square D square cancel होगा या फोर बचेगा, फोर के साथ फोर भी कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी दोनों की वैल्यू सेम निकलेगी, यानी आर रेसिस्टेंस के बराबर निकल कर आएगा। तो इन दोनों की वैल्यू इतनी निकल कर आएगी, ठीक है ना, बढ़िया क्वेश्चन है। चलिए अगले की बात करते हैं। ये तो बहुत आसान है, आपसे तीनों की वैल्यू मेरे ख्याल से दो दो ओम दी रखी है, ठीक है, टू ओम के तीन कॉम्बिनेशन बना के दिए गए हैं और मुझसे बोला है कि इन तीनों के रेसिस्टेंस क्या निकलेंगे, किसी भी दो वर्टिसेस के बीच में, किसी भी दो वर्टिसेस के बीच में निकालोगे सेम निकलेंगे क्योंकि एक जैसा फिगर है। अगर मैं बोलूं इनका आंसर कितना निकलेगा, तो जैसे मैं सपोज पी और क्यू के बीच में ही निकालूं तो कितना निकलेगा, तो ऊपर वाले दोनों सीरीज में है, ये भी सीरीज में है, ये भी सीरीज में है, पी और क्यू के बीच में निकालना है और तीनों की वैल्यू क्या है, दो दो ओम है।
अगर ये दोनों की बात करें तो ये दोनों क्या है, सीरीज में है। सीरीज में टू और टू का आंसर कितना निकलता है, चार, और चार दो के साथ किसमें चला जाएगा, पैरेलल में चला जाएगा। पैरेलल में चला जाएगा यानी आर इक्विवेलेंट की वैल्यू क्या निकल कर आएगी, चार इंटू दो अपॉन चार प्लस दो, यानी इसकी वैल्यू निकलेगी आठ बटा छः, यानी जिसको मैं लिख सकता हूँ चार बटा तीन, चार बटा तीन, चार बटा तीन, यानी ए ऑप्शन उत्तर में है, A option is the right answer. बहुत आसान क्वेश्चन है, तो ए ऑप्शन सही उत्तर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलो मिटा दूं इसको। चलो अगर इन, इस क्वेश्चन को देखो आप तो आपको मेरा पहला लेक्चर देखना पड़ेगा ड्रिफ्ट वेलोसिटी का। आपको पता है कि जब भी हम किसी में एनर्जी देते हैं, एनर्जी का मतलब होता है बैटरी लगाना या फिर पावर सप्लाई देना, तो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन एक तरफ भागते हैं और उनकी वेलोसिटी जो होती है वो किसके बराबर होती है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बराबर होती है। और वो हमेशा कहां से जाते हैं, हमेशा हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ जाते हैं। ये मैंने आपको पहले लेक्चर में बताया था, हायर से लोअर की तरफ जाते हैं, लोअर पोटेंशियल की तरफ, है ना। Charge carriers, free charge carriers बोलना चाहिए। आप हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ जाते हैं और इसके साथ ही साथ जो जाते हैं इलेक्ट्रॉन्स, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स किस वेलोसिटी के साथ जाते हैं, ये भी मैंने आपको बोला था, ये किससे जाते हैं, ड्रिफ्ट वेलोसिटी के साथ में जाते हैं। एक कांस्टेंट वेलोसिटी होती है जिसको ड्रिफ्ट वेलोसिटी कहते हैं, है ना, कांस्टेंट वेलोसिटी जिसको ड्रिफ्ट वेलोसिटी कहते हैं, उससे जाते हैं। अगर आप सभी ऑप्शन में देखो तो सी जो ऑप्शन है वो आपका सही आंसर दे रहा है कि the free electrons acquire a constant drift velocity, कहां से, हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल बोला है, at the end of lower potential from higher potential, मतलब हायर से लोअर पोटेंशियल की तरफ जाते हैं, यानी सी ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। तो C option is the right answer, C option इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट तरफ चलते हैं, अगले बात डायमेंशन ऑफ वन इलेक्ट्रॉन। ठीक है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि भैया एक डायमेंशन दे रखा है, then the resistance between the opposite rectangular faces. Okay, opposite rectangular faces के बीच में, चलो अपोजिट रेक्टेंगुलर फेसेस का मतलब ये हुआ कि इसका जो फ्रंट साइज होगा, फ्रंट होगा वो ये होगा। आप मेरी बात समझो, ये इसने ऐसे में करके दिखाया है, और अगर मैं फ्रंट रेक्टेंगुलर फेसेस मतलब ये हुआ मेरा फ्रंट, मुझे निकालना है इसके फ्रंट में और इसके बैक पर रेसिस्टेंस कितना होगा, ये होगा। तो अगर मैं बोलूं ये इसका फ्रंट है, अगर ये इसका फ्रंट साइज साइड है, फ्रंट इसका ऐसा है, साइड तो मुझे बता रखा है साइड कितना होगा, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। अगर फ्रंट इसका ये है तो मुझे इसका बोला गया है कि ये क्या है मेरा हंड्रेड सेंटीमीटर का है, हंड्रेड सेंटीमीटर का है, ठीक है, हंड्रेड सेंटीमीटर का है, और बाकी ऐसे में कितना है, वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर। तो मुझे ये पता है कि ये वन सेंटीमीटर का है, बाकी ऐसे में भी वन सेंटीमीटर है, वो मुझे इस फिगर में नहीं दिख पा रहा है, इस फिगर में हम देख लेंगे। क्वेश्चन ये बोल रहा है कि बताइए रेसिस्टेंस कितना होगा रेक्टेंगुलर फेसेस के बीच में। तो आपने बोला ये रेक्टेंगुलर फेस जो फ्रंट है और इसका बैक जो रेक्टेंगुलर फेस है, इसके बीच में रेसिस्टेंस कितना होगा। आर की वैल्यू क्या होती है, रो दे रखा है क्या, हाँ दे रखा है। आर बराबर होता है rho L by A. Resistance की बात करें तो रो की वैल्यू कितनी है, three into ten raise to the power minus seven. इसके साथ साथ लेंथ कितनी है, लेंथ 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 कितनी है, तो आपने लंबाई कितनी है, सौ सेंटीमीटर। मेरी बात समझ रहे हो? नहीं नहीं, ये तो लेंथ पूछा है ना, तो लंबाई तो अंदर को है ना, लंबाई कितनी है। आप मेरी बात समझो, क्वेश्चन कैसा है मैं आपको फिर से समझाता हूँ। देखो ये है, जैसे मैंने कहा डस्टर है तो डस्टर का ये फ्रंट है, ये फ्रंट है इसका, और ये फ्रंट है इसका ये। अब मैंने बोला लेंथ क्या होगी, इस वायर की लंबाई कितनी है, तो पीछे की तरफ लंबाई होगी ना, और पीछे की तरफ लंबाई कितनी होगी, वन सेंटीमीटर। वन सेंटीमीटर है तो वन सेंटीमीटर को हम लिख सकते हैं ten to the power minus two centimetre में। अब क्वेश्चन बोला है कि ठीक है रेक्टेंगुलर फेसेस ये हो गया three into ten resistance between the rectangular face, ठीक है। तो क्वेश्चन बोला है कि ठीक है, अब मुझे बताना है rho L by A, area की बात करें तो ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना होगा, तो ये होगा हंड्रेड इंटू वन सेंटीमीटर। तो हमने कहा ठीक है इसको भी लिख लेते हैं, एरिया यानी hundred into ten to the power minus two into में कितना हो जाएगा one into ten raise to the power minus two. Area of cross section किससे निकलेगा, यही तो है फ्रंट वाला एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, और लंबाई कैसे होगी अंदर को। इमेजिन करने वाला क्वेश्चन है। इसकी वैल्यू क्या निकल कर आई, तो ten to the power minus two से ten to the power minus two cancel हो जाएगा, ये भी वैल्यू क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। इसकी वैल्यू कितनी रह जाएगी, three into ten to the power minus seven रह जाएगी, यानी B option is the right answer. इसका आंसर होगा बी ऑप्शन। क्वेश्चन चेक कर लीजिए, ठीक है, मिटा दूं। अब मेरी बात समझना, मिटाने से पहले एक चीज है, एक मैंने क्वेश्चन बीच में आया था जो स्किप हो गया था, ये वाला क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन कह रहा था कि भैया बताइए in the above question resistance between the square faces, square faces के बीच में रेसिस्टेंस कितना होगा, मतलब जो स्क्वायर फेसेस है, ये तो क्या रेक्टेंगुलर फेसेस थे, अब स्क्वायर फेसेस अगर मैं कर दूं तो दूसरे वाले इस वाले क्वेश्चन में स्क्वायर फेसेस मतलब फ्रंट अप की बार क्या होगा, ये फ्रंट ये है, फ्रंट कितना है, वन सेंटीमीटर ये है, वन सेंटीमीटर ये है। और अब की बार अगर मैं लेंथ की बात करूं, अंदर की तरफ कितना जा रहा है, सोच के देखो। इस वाले फिगर को अगर मैं टेढ़ा कर दूं तो मैं ऑप्शन, इस वाले फिगर को अगर मैं टेढ़ा कर दूं तो आप देखेंगे जो हंड्रेड सेंटीमीटर वाला भाग है वो क्या चला जाएगा, अंदर चला जाएगा। तो इसकी लेंथ अब की बार कितनी हो जाएगी, हंड्रेड सेंटीमीटर की होगी। और अब की बार एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या होगा, अब की बार मैंने इसको उठाकर कैसे कर दिया, टेढ़े में कर दिया तो सामने आ गया। अगर मैं हंड्रेड सेंटीमीटर लिख लूँ तो इसी वाले क्वेश्चन का आंसर कितना निकलेगा, अगर इस वाले केस में निकालूं इस क्वेश्चन में तो आर बराबर होगा रो एल बाय ए, रो कितना हो जाएगा three into ten raise to the power minus seven, L अब की बार लेंथ कितनी होगी, लेंथ होगी अब की बार हंड्रेड सेंटीमीटर, हंड्रेड सेंटीमीटर यानी ten to the power minus two upon A. Area बात करें तो स्क्वायर एरिया होगा ये, यानी one into ten raise to the power minus two into one into ten raise to the power minus two, ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। और इसको अगर मैं सॉल्व करूं इस वाले क्वेश्चन को तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर निकल कर आएगा ten to the power minus two से ten to the power minus two cancel हो जाएगा, ठीक है, ये ten to the power four हो जाएगा, ऊपर जाएगा तो ten to the power four हो जाएगा, नहीं फोर क्यों जाएगा, ये तो कैंसिल आउट हो, हाँ जी ये फोर हो जाएगा, ten to the power four हो जाएगा, फोर में तीन जाएगा तो तीन बचेगा, ये बचेगा three into ten raise to the power minus three. तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो three into ten to the power minus three होगा, यानी डी ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। तो ये दोनों बस क्वेश्चन समझने वाले केसेस हैं कि किसके किसके फेसेस के बीच में निकालना है। तो अगर आपको स्क्वायर फेसेस में निकालना है तो आप उस रॉड को, आप उस डस्टर को अब की बार ऐसा कर दो, जैसे स्क्वायर फेसेस का मतलब ये हुआ कि अब की बार ऐसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये इसका फ्रंट है, ये इसका बैक है, उसकी लंबाई कैसे में, ऐसे में, और रेक्टेंगुलर फेस किसके बीच में बात करें तो ये इसका rectangular area of cross section मान लिया, तो लेंथ अब की बार क्या हो गई, ये होगी। बस यही दोनों क्वेश्चन में अंतर है, ठीक है ना। चलो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। At what temperature will the resistance of a copper wire becomes three times its value at zero degree centigrade? Okay, तीन गुना हो जाती है। Okay, the temperature coefficient of copper दे रखा है इतना, ठीक है। मुझसे पूछा है किस टेम्परेचर पर, सेम क्वेश्चन है कि रेसिस्टेंस तीन गुना हो जाएगा। चलो देख लेते हैं। हमें पता है आर टी बराबर होता है R zero into one plus alpha T, ये मुझे पता है। टेम्परेचर कोफिशिएंट दे रखा है, अल्फा की वैल्यू दे रखी है four into ten raise to the power minus three, ये भी मुझे पता है क्या है, पर डिग्री सेंटीग्रेड, डिग्री सेंटीग्रेड में है। अगली बात, Three times it value at zero degree centigrade, जो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर है उसका तीन गुना हो जाती है, ठीक है। तो मुझसे क्वेश्चन पूछा आंसर, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। तो आपने बोला जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर रेसिस्टेंस अगर मान लो आर है, तो इसने बोला जीरो पर जितना रेसिस्टेंस है उसका कितना हो जाता है, तीन गुना हो जाता है, यही तो बोला है, यही बोला है ना। At what temperature resistance of copper wire three times of, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँ कि आर जीरो पे कुछ रेसिस्टेंस इसका आर है, उसका कितना हो जाता है, तीन गुना हो जाता है इस रिलेशन में। तो आपने कहा ठीक है जी, एक काम करते हैं, तीन रख दिया, पुट कर दिया, ये कितना हो जाएगा आर जीरो, ये वन हो जाएगा, या ऐसे लिख दूँ थ्री आर जीरो बराबर आर जीरो इंटू में हो जाएगा वन प्लस ये हो जाएगा four into ten to the power minus three into temperature T. यही क्वेश्चन है। तीन गुना हो जाता है तो initial value zero degree centigrade पे कितना है, आर है, मान ले तो इसका तीन गुना कितना होगा, थ्री आर होगा, या इसको आर जीरो मान लो तो ये कितना होगा, थ्री आर जीरो होगा, एक ही बात है। आर जीरो से आर जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसका आंसर निकाल लेते हैं। तो टी बराबर निकल कर आएगा आपका थ्री माइनस वन, ये थ्री माइनस वन ये हो जाएगा टू, थ्री माइनस वन ये हो जाएगा टू अपॉन ये हो जाएगा four into ten raise to the power minus three, ये हो जाएगा zero point five into ten raise to the power three. तो इसकी वैल्यू निकल कर आ जाएगी zero point five into ten raise to the power three, यानी पाँच सौ डिग्री सेंटीग्रेड इसका आंसर होगा। तो इसका आंसर निकल कर आएगा पाँच सौ डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसका आंसर होगा C option is the right answer, C option सही उत्तर होगा, है ना। चलो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलो हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। चलो, steady current I is flowing through a conductor, ठीक है, एनी सेगमेंट, ओके मिटा दूं। क्वेश्चन बोल रहा है कि एक स्टेडी करंट आई फ्लो कर रहा है बेटा, एक स्टेडी करंट आई फ्लो कर रहा है, मतलब करंट फ्लो कर रहा है, सिंपल सी बात, किसी कंडक्टर में। तो किसी कंडक्टर पे क्या होगा, देखो एक सिंपल सी बात समझो, जो वायर होता है, वायर में जब हम बैटरी लगाते हैं तो वायर के पास एक्स्ट्रा कहीं से चार्जेस आते नहीं है। एक्चुअली में क्या होते हैं, वही चार्जेस को वो फेंक रहा होता है, वो बैटरी से लेकर आता है, बैटरी उसको धक्का देती है, वो चार्जेस जाते हैं, भागकर दोबारा से नीचे आते हैं। लेकिन वास्तविकता में उसके किसी भी सेगमेंट में हमेशा और हमेशा जीरो चार्जेस रहते हैं, जीरो चार्जेस रहते हैं, तो उसके हमेशा जीरो चार्जेस रहते हैं किसी भी यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शनल एरिया पर। ये बस हम बोलते हैं कि ऐसा हो रहा है कि बैटरी लगाने से एक तरफ से जा रहे हैं, दूसरी तरफ से आ रहे हैं, परंतु क्या होता है, जीरो चार्जेस होते हैं। याद रखिएगा, इसमें हिंदी जो है वो गलत हो गई है, ठीक है। तो इसका जो आंसर निकल कर आएगा वो जीरो चार्जेस होगा। तो याद रखिएगा, एक धारा अगर मैं बोल दूं हिंदी में भी, अगर कोई धारा प्रवाहित हो रही है किसी कंडक्टर से, चालक से, किसी एक समान काट के क्षेत्रफल से, तो बताइए किसी भी काट के क्षेत्रफल पर उसके जो आवेश होंगे वो क्या होंगे? तो जीरो आवेश होंगे, धनावेश होंगे, ऋणावेश होंगे, वही क्वेश्चन है। तो इसका आंसर होगा जीरो चार्जेस, इस बात को याद रखना। अगला क्वेश्चन है the resistivity of a wire, तो क्या फर्क पड़ता है? तो रेसिस्टिविटी, ये तो क्वेश्चन हम कर चुके हैं, लेकिन फिर भी रेसिस्टिविटी जो होती है वो किस पे डिपेंड करती है? तो मैंने आपको पहले ही बोला था रेसिस्टिविटी रो सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ों पे डिपेंड करती है, एक टेम्परेचर पे डिपेंड करती है या फिर आपका डिपेंड करती है आपके मटेरियल पर। इन दोनों के अलावा वो किसी पर डिपेंड नहीं करती है। इसका मतलब ये हुआ increases with length of wire नहीं, decreases with area of cross section नहीं, डिक्रीज विद लेंथ ऑफ नहीं, none of the statement is correct, D option is the right answer. तो डी ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। रेसिस्टिविटी इन सब पे तो डिपेंड करती ही नहीं है। अगला question, when the length and area of cross section will be double, तो रेसिस्टेंस कितना हो जाएगा? बहुत सिंपल सी बात, आर कितना होता है? रो एल बाय ए, यानी इसको ऐसे लिख सकता हूं, R is directly proportional to L by A. Question बोल रहा है कि लंबाई भी दोगुनी कर दो, काट का क्षेत्रफल भी दोगुना कर दो, तो भैया रेसिस्टेंस क्या हो जाएगा? सेम रहेगा। तो रेसिस्टेंस क्या रहेगा? सेम रहेगा। फिर क्यों फर्क पड़ेगा? आपने इसको भी डबल कर दिया, इसको भी डबल कर दिया, दोनों कैंसिल आउट हो गया, विल रिमेन द सेम, यानी C option is the right answer. तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बेटा सी होगा, चेक करिएगा, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। क्वेश्चन बोल रहा है कि रॉड है किसी मेटल की, जिस रॉड है, पहले रॉड है मेरे पास, देखना आपने कहा पहले मेरे पास एक रॉड है और इस रॉड की लेंथ कितनी दे रखी है? वन मीटर लॉन्ग, यानी वन मीटर की क्या है, लेंथ है। इसका डायामीटर दे रखा है 0.6 सेंटीमीटर, यानी रेडियस दे रखा है 0.3 सेंटीमीटर। मुझे तो रेडियस ही मतलब होता है 0.3 सेंटीमीटर, है ना। इट्स रेसिस्टेंस इज एक, और इसका रेसिस्टेंस भी दे रखा है three into ten to the power minus three, तो आर की वैल्यू दे रखी है three into ten raise to the power minus three, ठीक है। अब क्वेश्चन कह रहा है कि इसका मैंने एक और, इससे मैंने क्या बना दी, डिस्क बना दी, डिस्क बना दी made of same metal two centimetre in diameter, तो two centimetre diameter one millimetre thick, ठीक है। अब इसने कहा कि मैंने इसकी एक डिस्क बना दी, आपने कहा ठीक है। इसके डिस्क बनाने के बाद इसका मेटल तो सेम मेटल है लेकिन टू सेंटीमीटर इन डायमीटर, तो रेडियस अब की बार क्या हो गया है, वन सेंटीमीटर का हो गया है।
और वन मिलीमीटर की थिक हो गई है, मतलब मोटी कितनी हो गई है, वन मिलीमीटर, यानी लेंथ कितनी हो गई है, वन मिलीमीटर। इसके लिए तो लेंथ ही होगी ना, डिस्क के लिए पीछे कितनी मोटी है वही तो लेंथ है, रॉड हमारी कितनी मोटी है ऐसे कह दो ये कितनी लंबी है, तो हमने कहा लेंथ ही होगी। अब क्वेश्चन ये बोल रहा है कि रेसिस्टेंस कितना होगा इसके राउंड फेसेस के बीच में, तो आपने बोला ठीक है ये इसका पहला फेस है, इसके पीछे एक और फेस रहा होगा, इन दोनों के बीच में रेसिस्टेंस कितना है, तो सब कुछ मुझे दे रखा है, ठीक है। अगर मुझे रेसिस्टेंस निकालना है तो मेरे पास होता है रेसिस्टेंस की वैल्यू होती है रो एल बाय ए। मैं रिलेशन को लगा सकता हूं रो इंटू वन सेंटीमीटर, यानी वन सेंटीमीटर है वन मीटर है, वन मिलीमीटर है भाई, one into ten raise to the power minus three upon area of cross section. Area of cross section की बात करें तो आर दे रखा है मुझे वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर का मतलब ये हुआ एरिया यानी पाई आर स्क्वायर, यानी बाईस बटा सात यानी वन आर स्क्वायर यानी one into ten to the power minus two का whole square pi r square. अब प्रॉब्लम यह है कि अगर मैं इसको निकाल भी लूँ रेसिस्टेंस, लेकिन रेसिस्टेंस निकलेगा कैसे जब तक मेरे पास रो की वैल्यू नहीं है। रो कहाँ से निकाले, रो यहाँ से निकालेंगे क्योंकि मटेरियल चेंज किया नहीं है, टेम्परेचर चेंज किया नहीं है, मतलब जो रो यहाँ पर होगा वही कहाँ पर होगा, यहाँ पर भी होगा। इसका मतलब ये हुआ मुझे यहाँ से रो निकालना पड़ेगा। आर रो बराबर होता है आर ए बाई एल। यहाँ से रेसिस्टेंस की वैल्यू दे रखी है three into ten to the power minus three, area of cross section यानी बाईस बाईस बटा सात या three point one four into pi r square, r square मतलब zero point three into ten raise to the power minus two का होल स्क्वायर, ठीक है। Area of cross section pi r square upon length, length कितना दे रखी है वन मीटर की, लेंथ तो वन मीटर ही है, ठीक है। ये हुआ, यहां से मुझे निकालना पड़ेगा रो। अब रो निकालते हैं, रो की वैल्यू कितनी निकल कर आएगी, ठीक है ना, रो की वैल्यू निकालते हैं तो यहां से निकालें तो इसकी वैल्यू निकल कर आएगी तीन, ठीक है। जरा इसको मल्टीप्लाई करते हैं, three into three point one four into zero point three into zero point three into ten to the power minus three into ten to the power minus four, ये वैल्यू निकल कर आ रही है। इन सब का मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं इसकी वैल्यू कितनी निकल कर आएगी। जरा देखें इसका मल्टीप्लाई करके कितनी वैल्यू निकल कर आएगी। इसकी वैल्यू निकल कर आएगी आपकी zero point eight four into ten raise to the power minus seven. आप चेक करते रहिएगा, हो सकता है मुझसे गलती हो जाए। इसकी वैल्यू निकलेगी जीरो पॉइंट एट फोर, इसको यहाँ पुट कर देते हैं। यहाँ पर अगर पुट कर देंगे तो इसकी वैल्यू निकल कर आएगी zero point eight four into ten raise to the power minus seven. इसका मल्टीप्लाई कर देंगे one into ten to the power minus three, upon में हो जाएगा थ्री पॉइंट वन फोर इंटू इसकी वैल्यू हो जाएगी ten to the power minus four.
इसको भी सॉल्व कर लेते हैं और आपका आंसर निकालते हैं। ऑप्शंस में क्या चेक करते हैं जरा समझते हैं। ये हो जाएगा 0.84, 0.84 को अगर मैं 3 पॉइंट से डिवाइड करूं, डिवाइड वन, तो इसकी वैल्यू लगभग निकल कर आएगी 0.26। 0.26 के साथ इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं, आपको दिख रहा हो 0.26 के साथ इसका मल्टीप्लाई कर दें, दिख रहा है आपको, तो ये हो जाएगा ten to the power minus three, ten to the power minus ten, ये हो जाएगा फोर, तो ten to the power minus six, ten to the power minus six इसकी वैल्यू निकल कर आएगी। इसकी वैल्यू की बात करें तो इसका एक ही ऑप्शन है जो सेटिस्फाई कर रहा है, उसकी वैल्यू निकल कर आ रही है two point seven into ten raise to the power, यानी इसकी जो वैल्यू निकल कर आ रही है वो निकल निकल रही है two point six into ten raise to the power minus seven निकल कर आ रही है, जिसकी वैल्यू बहुत हद तक कितने सेम है, तो लगभग इसकी सेम वैल्यू है बी ऑप्शन के बराबर, यानी इसका जो आंसर होगा वो कितना होगा, B option is the right answer. तो सिंपल सी बात है, इस तरीके से इस क्वेश्चन को किया जाएगा। तो पहले रॉड थी, रॉड से रो निकाला जाएगा, फिर किसमें पुट किया जाएगा, डिस्क में पुट किया जाएगा। इस तरीके से इस क्वेश्चन को किया जाएगा। देख लीजिए भाई, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, ठीक है, ये भी क्वेश्चन इजी है। क्वेश्चन है an electron is moving a circle of radius इतना, अच्छा ठीक है, electron is moving in a circle of radius इतना, एट अ फ्रीक्वेंसी दे रखी है, अच्छा फ्रीक्वेंसी दी है इस बार, तो फ्रीक्वेंसी की बात करें तो न्यू की वैल्यू दे रखी है मुझे 6.8, हाँ 6.8 into ten raise to the power eleven, six point eight into ten raise to the power fifteen, sorry इसकी वैल्यू 15, तो न्यू दे रखा है मुझे इतना और रेडियस दे रखा है, इक्विवेलेंट करंट पूछा है कि कितना होगा, करंट की वैल्यू निकालनी है, ठीक है ना, ठीक है। तो देखो एक बात मेरी समझ में आती है कि I जो होता है वो होता है मेरा Q बाई टी के बराबर, और मुझे पता है Q बाई टी के बराबर, तो यहाँ पे Q क्या है, E इलेक्ट्रॉन के बराबर है, और वन बाई टी किसके बराबर होता है, फ्रीक्वेंसी के बराबर होता है। तो मतलब ये हुआ कि मैं I को ऐसे भी लिख सकता हूँ E nu, one by T क्या होता है, फ्रीक्वेंसी के आवृत्ति के बराबर होता है। तो मैंने बस फॉर्मूला बना लिया, I बराबर होगा E इंटू न्यू। तो इलेक्ट्रॉनिक चार्ज की वैल्यू दे रखी है one point six into ten raise to the power minus nineteen, frequency की वैल्यू दे रखी है six point eight into ten to the power fifteen, इन दोनों की वैल्यू निकालनी है। टेन टू द पावर फिफ्टीन का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये फिफ्टीन में से जाएगा ten to the power minus four के बराबर बचेगा, ये हो जाएगा सात के बराबर, है ना, इसकी वैल्यू इतनी हो जाएगी। अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लूँ, ठीक है, तो रेडियस का यहाँ पे कुछ यूज़ नहीं होने वाला है, तो ये तो बस क्वेश्चन में वैसे ही दिया गया है।
ठीक है ना। तो इसकी जो वैल्यू निकल कर आ जाएगी वो निकल कर आ जाएगी लगभग 1.1 point one into ten to the power में, तो इसकी वैल्यू निकल कर आ जाएगी लगभग 1.1 point one into ten raise to the power minus three ampere के बराबर। तो इसका जो ऑप्शन नंबर होगा वो C option is the right answer. तो इसका आंसर सी ऑप्शन होगा। तो बस एक फॉर्मूला बनाना है। फॉर्मूला बनाना मेरे लिए बहुत आसान था क्योंकि फ्रीक्वेंसी दी है तो मुझे पता है क्यू बाई टी होता है, क्यू की जगह चार्ज इलेक्ट्रॉन है तो आवेश है, और वन बाई टी क्या होता है फ्रीक्वेंसी के बराबर। तो आसान है क्वेश्चन बनाना, ठीक है। चलो, तो ये कुछ क्वेश्चंस थे आज के लिए। तो आज के हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। हर क्वेश्चन के हर शीट में करीब पैंतीस पैंतीस क्वेश्चंस को लेकर आऊँगा और आज के लिए जो हमारा पहला सेक्शन था वो पैंतीस क्वेश्चंस का था। इसके अलावा जो अगला सेशन रहेगा उसको हम दोबारा से सॉल्व करेंगे। डेली कल आपका मैग्नेटिज्म भी स्टार्ट हो जाएगा, तो आप मैग्नेटिज्म के लिए भी प्रिपेयर रहें। तो हम चुंबकत्व का जो पार्ट है उसको भी कंप्लीट करेंगे। स्वस्थ रहिए, ध्यान रखिए अपना। Thank you, thank you very much.